फिर से एक बार स्वागत करता हूं मैं भूषण उज्जैनकर आप सभी का देश के नंबर वन एडटेक प्लेटफॉर्म में, जिसका नाम है फिजिक्स वाला। यथार्थ बैच के बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट आपके सामने आ रहे हैं। नाइन के जो कंटेंट है, स्टेट बोर्ड का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का, मैथ्स का, सभी चीज़ें आपको दी जा रही है, प्रोवाइड की जा रही है। DPP भी आ रहे हैं, DPP सॉल्व करना भी आपका काम है। DPP का वीडियो सॉल्यूशन भी आएगा। DPP में DPP जो आपको दिया जा रहा है उसमें हिंट्स एंड सॉल्यूशन भी है। DPP सॉल्व कीजिए और उसके बाद जो भी उसमें आपका जो आंसर है उसको चेक भी कीजिए, ठीक है ना। बहुत अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, आप इसका बहुत फायदा उठाइए। फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे आपको दिया जा रहा है पूरा कंटेंट। तो आज फिर से एक नए टॉपिक के साथ हम आपके सामने हाजिर है। आज का टॉपिक कौन सा है? आज का टॉपिक है आपका current electricity. कौन सा है बेटा? आज का टॉपिक है आपका current electricity. बहुत मजेदार टॉपिक है। आपके डेली लाइफ में current क्या होता है, वोल्टेज क्या होता है, potential difference कैसे मेजर करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। बहुत डिटेल में आपको सब, सारी चीज़ें समझाने वाला हूँ। ये जो वीडियोज़ है, ये जो वीडियो अभी आएगा, ये जो कंटेंट अभी आपके सामने आ रहा है, ये नाइन के बच्चों के लिए आवश्यक है, टेंथ के बच्चों के लिए भी आवश्यक है, और इलेवन ट्वेल्व में जो बच्चे हैं जिनका बेसिक थोड़ा कच्चा है, थोड़ा रह गया है, उनके लिए भी ये टॉपिक बहुत काम आने वाला है। चलिए यहाँ पे शुरुआत करते हैं फिर। चलिए शुरुआत करते हैं। आज हम क्या-क्या देखने वाले हैं इसको ज़रा एक बार रिवाइज कर लेते हैं। क्या-क्या एक बार देख लेते हैं हम कि क्या-क्या आज टॉपिक्स कवर करने वाले हैं हम। तो है सबसे पहले पोटेंशियल एंड potential difference, ये टॉपिक यहाँ पे कवर होगा, ठीक है ना। ये बहुत सारे बच्चों का प्रॉब्लम है, ये potential difference समझता ही नहीं है, ठीक है ना। पोटेंशियल क्या है, potential difference क्या है, वोल्टेज क्या है, कैसे मेजर करते हैं, बैटरी में कैसा होता है, उसके बाद में ग्रेविटेशनल फील्ड में कैसा होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड में कैसा होता है, समझता ही नहीं है पोटेंशियल क्या होता है। तो इस कंसेप्ट को पूरा क्लियर समझने वाले हैं हम आज। उसके बाद देखिए फ्री इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का कंसेप्ट जो है पूरा थोड़ा थोड़ा सबको पता है, लेकिन क्लियर पता नहीं है कैसे यूज होता है कंसेप्ट, पता नहीं है बच्चों को, इसको भी समझेंगे पूरा। देन electric current को पूरा समझेंगे, समझेंगे डिटेल में। समझ में आ रही बात आपको? एकदम डिटेल में सब सारी चीज़ समझने वाली आपको हम समझाने वाले हैं। तो रेडी है आप सब लोग? और रेडी हो कि नहीं? अगर आप रेडी हो भी नहीं भी हो तो भी हम आपको तो ये कंटेंट पूरा पढ़ाने ही वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है ना। आपका मूड हो आपका मूड ना हो, लेकिन भाई काम तो करना ही पड़ेगा ना, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी, नहीं तो दुनिया आगे चली जाएगी और आप पीछे रह जाओगे। अगर आप पीछे रह जाओगे तो आप पैनिक हो जाओगे, और आप पैनिक हो गए तो आपकी जो लाइफ है वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी। इसलिए पढ़ना बहुत आवश्यक है। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम कि भाई क्या है ये electricity नाम की चीज़, क्या है electricity, electricity नाम ये किस चिड़िया का नाम है, ये किस कीड़े का नाम है, इसको जरा समझते हैं हम कि जब भी electricity कंसेप्ट तुम्हारे सामने आता है तो electricity होता क्या है बेटा?
Electricity होता है ऑल अबाउट चार्जेस, ठीक है ना। Electricity में हम किसके बारे में पढ़ते हैं? चार्ज के बारे में, कि चार्ज क्या होता है, कैसे फ्लो होता है, कैसे रुका जाता, कैसे एक जगह पे रहता है, ठीक है ना। अगर रुकता है तो क्या, कैसा बिहेवियर उसका होता है, अगर चलता है तो कैस-, उसका कैसा बिहेवियर होता है। ये सारी चीजें किस में आती है बेटा? Electricity के टॉपिक के अंदर आती है। तो जो बेटा Electricity टॉपिक है उसके दो पार्ट है, एक है स्टैटिक Electricity और एक है current electricity. तो हमने क्या बोला, electricity is all about charges. अगर चार्ज रुके हुए हैं, चार्जेस अगर रुके हुए हैं तो हम बोलेंगे भाई कि Electricity है लेकिन वो स्टैटिक Electricity है। कैसी है? Static electricity. और अगर जो चार्जेस है वो अगर फ्लो हो रहे हैं तो उसको बोला जाएगा current electricity. समझ में आ रही बात आपको? तो अगर मैंने एक कॉम लिया, प्लास्टिक का कॉम, इसको मैंने ड्राई हेयर्स के अंदर से घुमाया तो होगा क्या कि इसके ऊपर चार्ज तैयार होगा। इसके ऊपर क्या तैयार होगा? चार्ज। अब ये जो चार्ज है वो रुका हुआ है, ये कहीं पे फ्लो नहीं हो रहा है, ये कहीं पे फ्लो नहीं हो रहा है। अगर ये कहीं पे फ्लो नहीं हो रहा है तो इसको बोला जाता है स्टैटिक Electricity. क्या बोला जाएगा? Static electricity. जैसे कोई अगर <clears throat> थीफ है, कोई चोर है, कोई डाकू है, इसको अगर आपने किसी पुलिस वाले ने पकड़ लिया तो वो अपनी गन उसके सामने रखेगा, बोलेगा हैंड्स अप, ठीक है ना। उसी प्रकार से ये जो चार्जेस है वो कैसे हो जाते हैं? हैंड्स अप हो जाते हैं। ना ये कहीं पे फ्लो हो सकते हैं, ठीक है ना, ये कहीं पे फ्लो नहीं सकते और डिस्चार्ज भी नहीं हो सकते, इसलिए अपनी जगह पे आके रुक जाते हैं। तो हम क्या बोलते हैं भाई, चार्ज स्टैटिक हो चुका है, चार्ज अपनी जगह पे रुक चुका है, और चार्ज अगर अपनी जगह पे रुक चुका है तो उसको बोला जाएगा स्टैटिक Electricity. क्या बोला जाएगा? Static electricity. समझ में आ रही है बात? एक्चुअली होता क्या है, एक्चुअली होता क्या है इसको समझते हैं कि जब फ्रिक्शन होता है, ठीक है ना, फ्रिक्शन हुआ, किसके बीच में फ्रिक्शन हुआ जरा बताओ, किसके बीच में फ्रिक्शन हुआ? फ्रिक्शन हुआ दो चीजों में, हेयर्स में, ड्राई हेयर्स, ड्राई हेयर्स और कॉम के बीच में। ड्राई हेयर्स और कॉम के बीच में क्या हुआ? फ्रिक्शन हुआ। और फ्रिक्शन होने के बाद में क्या हुआ? फ्रिक्शन होने के बाद में क्या हो गया? चार्जेस तैयार हो गए, ठीक है ना। फ्रिक्शन होने की वजह से क्या होता है, जैसे यहाँ पे कोई एटम है, ठीक है ना, यहाँ पे न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अराउंड क्या है आपके शेल्स है, यहाँ पे पहला शेल, यहाँ पे दूसरा शेल, ठीक है ना। हर एक चीज किससे बनी होती है? एटम से बनी होती है। एटम के किससे बनता है? एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के बाहर शेल्स होते हैं, शेल्स में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है आपके इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स है। अब होता क्या है कि जब दो चीजों के बीच में फ्रिक्शन होता है तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाते हैं, ठीक है ना। इधर का इलेक्ट्रॉन इधर अगर गया, ठीक है ना, तो होगा क्या जरा देखो कि इसका न्यूक्लियस, उसके बाद में इसके शेल्स, ठीक है ना, दो डिफरेंट डिफरेंट क्या है मटेरियल्स है, एक कॉम है और ड्राई, दूसरा ड्राई हेयर्स है। समझ में आ रही है आपको बात? अब इन दोनों में फ्रिक्शन हुआ तो इन दोनों में फ्रिक्शन होने के कारण क्या हुआ, एक चीज से दूसरे चीज की तरफ हो सकता है, मतलब ये यहाँ पे जो चीज है इसके तरफ से इलेक्ट्रॉन इधर ट्रांसफर हो गए, ठीक है ना, तो इसका इलेक्ट्रॉन किधर गया, इधर चला गया। तो ये जो बॉडी है जिसने अपना इलेक्ट्रॉन लूज किया तो वो बन जाएंगी पॉजिटिवली चार्ज। क्या बन जाएंगी? पॉजिटिवली चार्ज बन जाएगी।
वो बन जाएंगी पॉजिटिवली चार्ज। और अगर इस, इसकी तरफ इलेक्ट्रॉन आ गया तो ये क्या बन जाएगी, निगेटिवली चार्ज, निगेटिवली चार्ज। समझ में आ रही बात? एक बॉडी बन गई पॉजिटिवली चार्ज, दूसरी बॉडी बन गई निगेटिवली चार्ज, ऐसी बात है। तो फ्रिक्शन की वजह से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो गया, एक चीज पॉजिटिवली चार्ज बन गई, एक चीज निगेटिवली चार्ज बन गई। अब प्रॉब्लम यह है कि प्लास्टिक के कॉम के ऊपर 400 तैयार हो गया, हेयर्स के ऊपर 400 तैयार हो गया, लेकिन ये जो एटम्स यहां पे है जिसके ऊपर चार्ज आ चुका है, तो ये एटम ट्राई करेंगे कि किसी तरह से वो डिस्चार्ज हो जाए, किसी तरह से वो डिस्चार्ज हो जाए। तो मैं क्या करूंगा, अगर मैं ऐसा करता हूं, क्या करता हूं सर मैं, अगर मैं ऐसा करता हूं कि मैंने कॉम लिया, ये है इसका हैंडल और ये है आपका कॉम, ये आपका कॉम है। अब कॉम लेने के बाद क्या हुआ जरा देखो, यहां पे हमने पेपर के टुकड़े रख दिए, यहां पे हमने पेपर के टुकड़े रख दिए और पेपर के टुकड़े यहां पे रख दिए तो होगा क्या कि जो आपने कॉम हेयर्स के ऊपर घुमाया है, तो वो जो हेयर के ऊपर आपने कॉम घुमाया है, अगर आप उन, उस कॉम को इस पेपर के पीसेस के पास में लाते हो तो ये कॉम उन पेपर के पीसेस को अट्रैक्ट करेगा। अब अट्रैक्ट क्यों कर रहा है, क्यों अट्रैक्ट कर रहा है? वो अट्रैक्ट इसलिए कर रहा है, इसलिए कर रहा है सर, वो अट्रैक्ट इसलिए कर रहा है क्योंकि उसमें जो एटम्स है जिसके ऊपर चार्ज आ चुका है, जो चार्ज एटम्स है, जो चार्ज पार्टिकल्स वहां पे है, जो ज-, जो वहां पे चार्ज पार्टिकल्स तैयार हो चुके हैं, ठीक है ना, जो एटम्स यहाँ पे चार्ज हो चुकी है, वो चार्ज पार्टिकल ट्राई कर रहे हैं, वो, वो जो चार्ज पार्टिकल है वो ट्राई कर रहे हैं कि वो किसी प्रकार से डिस्चार्ज हो जाए, ठीक है ना। इसलिए वो अपने सराउंडिंग की जो कोई चीज है उसको वहां पे देख रहे हैं कि किसी के अंदर निगेटिव चार्ज है क्या, किसी के अंदर पॉजिटिव चार्ज है क्या। अगर मान लो कि कॉम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है ना, तो ये पॉजिटिव चार्ज ट्राई करेगा कि किसी के अंदर से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर मैं कर लूं, किसी के अंदर से मैं इलेक्ट्रॉन ले लूं। मतलब इसके ऊपर अगर वन पॉजिटिव चार्ज अगर है, इसके पास अगर वन पॉजिटिव चार्ज है, वन पॉजिटिव चार्ज अगर इसके पास में है, तो ये बाहर से क्या करेगा, ये बाहर से एक इलेक्ट्रॉन लेगा। ये अगर बाहर से एक इलेक्ट्रॉन लेता है, वन इलेक्ट्रॉन अगर लेता है ये, तो ये क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है ना। तो खुद को डिस्चार्ज करने के लिए ये जो लाइट वेट बॉडीज होती है, मतलब प्लास्टिक का कॉम हो गया, वो अपने सराउंडिंग की चीजों को अट्रैक्ट करता है ताकि उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन मिल जाए। हो सकता है कि अगर उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो बाहर से वो क्या करेगा, निगेटिव चार्ज लेगा। अगर उसके पास में निगेटिव चार्ज है तो अपना खुद का इलेक्ट्रॉन वो बाहर किसी को दे देगा, ठीक है ना। तो वो ट्राई कर रहा है किसी तरीके से वो डिस्चार्ज हो जाए, किस तरीके से वो डिस्चार्ज हो जाए। समझ में आ रही है आपको बात, किस प्रकार से वो डिस्चार्ज हो जाए, ठीक है ना। तो उसको बोला जाता है बेटा अब फ्लो तो हो नहीं सकता वो, क्योंकि जो कॉम है वो क्या है, प्लास्टिक से बना हुआ है, प्लास्टिक क्या है, इंसुलेटर है। समझ में आ रही है आपको बात? इसलिए वो रुका, एक जगह पे रुक जाता है और ट्राई करता है कि उसके सराउंडिंग में अगर कोई आ गया तो उसके अंदर से वो चार्ज निकाल लेगा और डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है ना। इसी electricity को हम बोलते हैं बेटा स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है ना। तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी किसका नाम है? व्हेन चार्जेस आर स्टेशनरी, जब चार्जेस रुके हुए होते हैं तो उस इलेक्ट्रिसिटी को बोला जाता है स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। अरे बात समझ में, उस इलेक्ट्रिसिटी को बोला जाता है स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। दूसरी बात यह है कि अगर चार्जेस मोशन में है, अगर चार्जेस मोशन में है, चार्जेस अगर फ्लो हो रहे हैं, तो अपने जो कंडक्टर्स होते हैं, ठीक है ना, प्लास्टिक क्या था, प्लास्टिक तो इंसुलेटर था, उसके ऊपर अगर चार्ज तैयार हो गया तो वो तो फ्लो नहीं हो सकता। अरे बात समझ में, वो तो फ्लो हो नहीं सकता। अब दूसरी बात यह है कि अगर आपने कंडक्टर लिया तो कंडक्टर के अंदर के इलेक्ट्रॉन फ्लो हो सकते हैं, कंडक्टर, कंडक्टर के अंदर का कोई चार्ज है तो वो फ्लो हो सकता है। तो अगर चार्जेस फ्लो हो रहे हैं, अगर चार्जेस फ्लो हो रहे हैं तो उस इलेक्ट्रिसिटी को बोला जाएगा current electricity. उस इलेक्ट्रिसिटी को क्या बोला जाएगा बेटा? Current electricity. कि इलेक्ट्रॉन्स अगर फ्लो हो रहे हैं when charges are in motion, तो उस प्रकार की इलेक्ट्रिसिटी को क्या बोला जाएगा? current electricity बोला जाएगा। आ रही बात समझ में? उसको बोला जाएगा current electricity. आ रहा है समझ में? आ रही बात मेरी समझ में आ रही है आप सब लोग को मेरी बात? आ रहा है सर, आ रहा है सर, समझ में तो आ रहा है, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या होता है? All about charges, all about charges. तो अगर चार्जेस रुके हुए हैं तो उसको बोला जाएगा स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, और अगर चार्जेस मोशन में है तो उसको बोला जाएगा current electricity. बिल्कुल सही बात है, चलो बिल्कुल सही बात। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक क्या है बेटा, देखो ऑल अराउंड अस, अपने सराउंडिंग में क्या हो रहा है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिसिटी तो वही कंसेप्ट है जिसको हम अपने सराउंडिंग में रोज देखते हैं, उसको हम एक्सपीरियंस करते हैं, डिवाइसेस हम यूज करते हैं। समझ में आ रही बात आपको? समझ में आ रही है? देखो all around us electricity is, electricity is of utmost important, we dependent on it for almost everything in our day to day life. अपने सराउंडिंग में इतनी सारी चीजें हम यूज कर रहे हैं, मोबाइल, लैपटॉप, देन लाइट्स, ठीक है ना, बल्ब्स, देन एलईडी यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, वॉशिंग मशीन यूज कर रहे हैं, न जाने कितनी चीजें हम यूज कर रहे हैं, हेयर ड्रायर से लेकर के बहुत सारी चीजें, चार्जर हो गया, इतनी सारी चीजें हैं अपने सराउंडिंग में, जो मोटर हो गया, सब कुछ चीजें हम यूज कर रहे हैं, वो सभी चीजें इलेक्ट्रिसिटी पे ही चलती है। उसके उन डिवाइसेस को चलाने वाली जो एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी ही है। आ रही बात समझ में? तो electricity is of utmost important, we dependent on it for almost everything in our surrounding, in our day to day life. तो कौन कौन सी चीज देखो जरा, ठीक है ना। अब समर, अभी अभी समर खत्म हुआ है, फिर भी हम फ्रिज का यूज करते ही है, उसके बाद में इलेक्ट्रिक ओवन, ठीक है ना। मैंने तो ऐसे लोग देखे हैं भाई कि जो विंटर में भी आइसक्रीम खाते हैं, ठीक है ना। अरे भाई बर्थडे है तो सेलिब्रेशन करो और आइसक्रीम लाओ, तो विंटर में भी आइसक्रीम खाने वाले लोग हैं। तो फ्रिज जो है वो भी मतलब बारह महीने के लिए यूज होता है अपने यहाँ पे भी। उसके बाद में इलेक्ट्रिक ओवन है, इलेक्ट्रिक ओवन का यूज किया जाता है कंटिन्यूअसली, मिक्सर का, फैन का, वॉशिंग मशीन का, वैक्यूम क्लीनर का, रोटी मेकर का, ये सभी जो डिवाइसेस है वो हम अपने डेली रूटीन में यूज कर रहे हैं इनका, ठीक है ना। तो अपने सराउंडिंग में electricity रोज यूज हो रही है, electricity में चलने वाले जो गैजेट्स है वो रोज यूज हो रहे हैं। समझ में आ रही बात आपको, ठीक है ना। ये तो अपने सराउंडिंग में है, इसलिए इस कंसेप्ट को समझना बहुत आवश्यक है अपने को। क्या कैसे क्या होता है, वोल्टेज क्या होता है, एमीटर क्या होता है, वोल्ट मीटर कैसे काम करता है, एमीटर कैसे काम होता है, काम करता है, गैल्वेनोमीटर क्या होता है, ये सभी चीजें आपको समझना बहुत आवश्यक है। चलिए देखिए अगला पार्ट देखते हैं, ठीक है ना। अब ऐसी बात नहीं है भैया कि ह्यूमन बींग्स electricity का यूज करते हैं, कुछ एनिमल्स भी है, कुछ एनिमल्स भी है वो भी electricity का यूज करते हैं अपने खुद के डिफेंस के लिए, अपने खुद के प्रे को ढूँढने के लिए, अपने खुद की शिकार को ढूँढने के लिए। ऐसे कुछ एनिमल्स हैं अपने सराउंडिंग में कि जो electricity का यूज करते हैं। कौन से हैं देखो जरा, Eels fish use electricity to catch prey and also for self defence. ये देखो जरा, ये ईल, ठीक है ना, ये इसको बोला जाता है इलेक्ट्रिक ईल। क्या बोला जाता है बेटा इसको? इलेक्ट्रिक ईल बोला जाता है। इसको यहाँ पे current भी दिख रहा है आपको, ठीक है ना, मैंने यहाँ पे फोटो में current भी डाल दिया है। तो ये जो बड़ा इलेक्ट्रिक ईल है, समझ में आ रही बात बात? तो ये जो इलेक्ट्रिक ईल है ना, तो वो इसकी आँखें बहुत कमजोर होती है इलेक्ट्रिक ईल की, समझ में आ रही आपको बात? इसकी आँखें बहुत कमजोर होती है, तो ये करती है अपने सराउंडिंग में अपना इलेक्ट्रिक फील्ड बनाती है। उसके फील्ड में कोई अगर चीज आती है तो उसको शॉक लगता है और वो डेड हो जाती है। तो इसकी वजह से अपना ये प्रे भी ढूंढ लेती है। और अगर किसी मगरमच्छ ने, किसी बड़े, ठीक है ना, किसी <clears throat> किसी बड़े एनिमल ने इसको अगर पकड़ लिया, इसको कैप्चर कर, कर लिया, ठीक है ना, क्रोकोडाइल ने अगर इसको पकड़ लिया तो उसको भी शॉक देकर के ये डेड कर सकती है, उसको भी मार सकती है। अरे बात समझ में, बड़े से बड़े एनिमल को भी ये मार सकती है current अपना दे करके। समझ में आ रही है आपको बात? तो ये बहुत डेंजरस है, ठीक है ना। इसका झटका बहुत सारे ह्यूमन बीइंग को भी लग चुका है, बहुत सारे एनिमल्स को ये खा जाती है, बहुत सारे एनिमल का शिकार करती है, बहुत सारे छोटे छोटे फिशेस का शिकार करती है, और इसकी लंबाई भी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है ना। एक बड़े बड़े ईल की जो लंबाई है वो कम से कम आठ फीट हो सकती है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक एनिमल है, इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है भैया, ठीक है ना। आप बाद में गूगल पे जाके, किसी और डिवाइस पे जाके, ब्राउजर पे जाके थोड़ा सा इसके बारे में सर्च कर सकते हो। ये बहुत किसी कोई साइंस एग्जीबिशन है या फिर आपके आपके स्कूल में कोई प्रोजेक्ट आपको दिया गया है तो डेफिनेटली आप इसके ऊपर कोई प्रोजेक्ट आप बना सकते हो। ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब मेन मुद्दा, अभी गाड़ी आई है मेन मुद्दे पे, ठीक है ना। अब तक तो हम सराउंडिंग की बात कर रहे थे, हमारे सराउंडिंग में क्या चलता है भाई, electricity क्या होती है, स्टैटिक electricity क्या होती है, current electricity क्या होती है। अभी यहां से शुरू होने वाला है मेन मुद्दा अपना, ठीक है ना। इसलिए मेन मुद्दे पे फोकस करते हैं कि यहां पे क्या हो रहा है। You must have seen a waterfall. Waterfall को तो आपने देखा ही होगा, यहां पे बहुत एक ब्यूटीफुल सामने पिक्चर लगाया है वाटरफॉल का। Which way does the water flow, ठीक है ना। कहीं ऐसा तो नहीं कि, कहीं ऐसा तो नहीं कि जो पानी है वो यहां से ऊपर चढ़ रहा है, ऐसा तो नहीं है ना। ऐसा नहीं होगा सर, ऐसा कैसे होगा, ठीक है ना। हम तो हमारे घर पे जो टाकी में पानी है ग्राउंड फ्लोर पे, उसको ऊपर लेके जाने के लिए हमको एक घंटा मशीन चलानी पड़ती है। तो भैया ये तो इतना बड़ा वाटरफॉल है, यहां से पानी ऊपर जाने के लिए तो हम कैसे वहां पे ये लगाने वाले हैं, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ी मशीन लगाएंगे हम, यहाँ पे तो सन खुद इसको इवेपोरेट करेगा जो ग्राउंड लेवल पे पानी है, और फिर से वेपराइज करके फिर वो पानी ऊपर जाएगा, ठीक है ना। बहुत ज्यादा एनर्जी लगेंगी सर इसको। तो बात सिंपल है, क्या बोला गया है, which way does the water flow, water कौन से डायरेक्शन में फ्लो होता है, जरा देखो, जरा देखो। तो वाटर जो है वो इस हाइट से नीचे, नीचे की तरफ फ्लो हो रहा है। ये जो वाटरफॉल है ना, ये कैसा हो रहा है, ऊपर से नीचे की तरफ पानी जा रहा है। समझ में आ रही है आपको बात, ठीक है ना। यहां से पानी नीचे आ रहा है। Thus, as we know, the direction of water between two points depend on the level of two points. इन दोनों की लेवल अलग-अलग है। यहां पे ये लेवल है, इसको हम बोलेंगे ग्राउंड लेवल, इसको बोला जाएगा ग्राउंड लेवल, और यहां पे जो है इसको बोला जाएगा ग्राउंड लेवल, ठीक है ना। और ठीक है ना, और इसको क्या बोला जाएगा, एट पर्टिकुलर हाइट, ठीक है ना, अपर लेवल बोल देंगे अभी के लिए, अपर लेवल बोल देंगे, अपर लेवल बोल देंगे, ठीक है नहीं, ग्राउंड लेवल होगा, एक अपर लेवल होगा। समझ में आ रही है आपको बात? तो बात यह है कुल मिला के, बात क्या है, बात को समझो जरा। बात यह है कि यहां पे जो वाटर है, आपको कुछ ना कुछ तो पता ही होगा। सर क्या पता है हमको? अरे भाई तुमको पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला तो हमने पढ़ाया था ना लेक्चर नंबर वन में, बिल्कुल पढ़ाया था। लॉज ऑफ मोशन में आपको हमने फॉर्मूला पढ़ाया था। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है m into G into H. वाह वाह सर, याद आ रहा है, m into G into H. तो देखिए पोटेंशियल एनर्जी किसके ऊपर डिपेंड है, मास के ऊपर, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के ऊपर और हाइट के ऊपर। तो जब आप यहां पे इस अपर लेयर पे, अपर लेवल पे जो वाटर है, आप क्या करोगे, आप लेंगे, आप क्या लेंगे, उसका आप मास लोगे। मास लेने के बाद में आप लेंगे भाई एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी है, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लेने के बाद आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे हाइट से। तो जितनी ज्यादा ग्राउंड लेवल से इसकी हाइट रहेगी उतनी ज्यादा उसकी पोटेंशियल एनर्जी रहेगी। आ रही है बात समझ में? जितनी ज्यादा उसकी हाइट रहेगी उतनी ज्यादा उसकी पोटेंशियल एनर्जी रहेगी। समझ में आ रहा है? तो आप ऐसा बोल सकते हो कि भैया अपर लेवल पे पोटेंशियल एनर्जी जो वाटर की है वो बहुत ज्यादा है, बिल्कुल बहुत ज्यादा है। उसके बाद में ये वाटर जो है फ्लो होकर के ग्राउंड लेवल पे आ गया। वाओ, ग्राउंड लेवल पे आ गया वाटर फ्लो होके, एकदम सही बात है, ग्राउंड लेवल पे आ गया। अब ग्राउंड लेवल पे आने के बाद क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी है उसको अगर देखा जाए तो एम, जो वाटर ऊपर से नीचे आया उसका मास लेंगे, उसके बाद में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लेंगे, और उसके बाद हाइट अगर देखा जाए तो यहाँ पे हाइट कितनी है, जीरो। तो लोअर लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे जो पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू है वो तो जीरो हो गई, और अपर लेवल पे जो पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू है वो तो एमजीएच हो गई। समझ में आ रही है आपको बात? तो हुआ क्या कि यहाँ पे अपर लेवल पे पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है, तो जो वाटर है वो कहाँ से कहाँ पे फ्लो हुआ, हायर पोटेंशियल एनर्जी लेवल से लोअर पोटेंशियल एनर्जी लेवल तक वाटर जो है वो फ्लो हो चुका है इस वाटरफॉल में। क्लियर है? अरे क्लियर है कि नहीं है? ठीक है ना। जहां पे पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है वहां से पानी फ्लो हुआ कहां पे, जहां पे पोटेंशियल एनर्जी कम है। ठीक है ना, मतलब पोटेंशियल एनर्जी का कुछ कंसेप्ट है। ठीक है ना। अब मैं तुमको एक बात बताता हूं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ये देखो पोटेंशियल एनर्जी, अगर मैं ऐसा बोलूं कि यहां पे मैंने एक हाइट ले ली, यहां पे अपर पॉइंट है, यहां पे अपर पॉइंट है, इस हाइट पे इसको अपर पॉइंट बोलेंगे, इसको ग्राउंड पॉइंट बोलेंगे। तो जो अपर पॉइंट है, ठीक है ना, अगर आप यहां से पानी तो यहां पे आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन भैया बात को समझो, अगर आप बोलेंगे कि नहीं नहीं सर हमको तो यहां से पानी उठा के आपको यहां पे लेके जाना है, तो आपको वर्क डन करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा? वर्क डन करना पड़ेगा। जब आप वर्क डन करोगे, जितना आप वर्क डन करोगे तो वर्क डन से ही ये जो पॉइंट है, ये जो पानी है यहाँ का, वो यहाँ पे जाएगा। इमेजिन करो कि आपने एक पानी की बकेट भर के ली, आपने एक कैन में पानी लिया और आप उसको लेकर के ऊपर जा रहे हो। तो आप पहले फर्स्ट फ्लोर पे गए, उसके बाद में आप सेकंड फ्लोर पे गए, उसके बाद में आप थर्ड फ्लोर पे गए, उसके बाद में आप फोर्थ फ्लोर पे गए। तो आप धीरे धीरे ऊपर जा रहे हो। जैसे आप फोर्थ फ्लोर पे आ गए तो आपने वर्क किया, और आपने वर्क किया तो वो सारा जो वर्क है वो उस पानी के अंदर स्टोर हो चुका है। ठीक है ना। जो आपने वर्क किया वो सारा जो वर्क है वो उस वाटर की पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो चुका है। बात समझ में आ रही है? आप जिसके ऊपर वर्क करोगे तो आपने जो वर्क किया है तो उसके अंदर एनर्जी के फॉर्म में वो जो वर्क है वो स्टोर हो जाएगा। समझ में आ रही है आपको बात? तो।
यहां पे अगर पोटेंशियल एनर्जी है अपर लेवल पे, इसको बोलता हूं मैं पोटेंशियल एनर्जी वन, और यहां पे मैं बोलता हूं पोटेंशियल एनर्जी टू। तो अगर मैं ऐसा करता हूं सर, कैसा करता हूं, अगर मैं ऐसा करता हूं कि potential energy one minus potential energy two अगर मैं करता हूं, तो यहां पे इन दोनों के पोटेंशियल एनर्जी में जो गैप रहेगी, जो वैल्यू आएगी, वो वैल्यू किसके बराबर होगी? वो वैल्यू होगी वर्क डन के बराबर। जो वर्क डन आपने किया है इस पानी को, यहां पे जो भी ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट को यहां से उठा के यहां पे लेके जाने के लिए जो आपने वर्क डन किया, वही वर्क डन इन दोनों के बीच के पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंस रहेगा। आ रही है बात समझ में? आ रही है क्या बात समझ में? आ रही है क्या? मुझे लगता है आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ये बहुत सिंपल करके मैंने बताया, ठीक है ना। अगर मैं बोलूं कि ये यहाँ पे पॉइंट है, ये मेरे हाथ पे ये पेन है, इसको मैं यहाँ से उठा के यहाँ पे लेके जाता हूँ तो मुझे काम करना पड़ेगा, और जो मैंने यहाँ पे वह काम किया वही इन दोनों पॉइंट के पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंस है। क्लियर है क्या बात? सोचो सोचो सोचो, तब तक मैं पानी पी लेता हूं, सोचो, ठीक है ना। चलिए, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया है, ठीक है ना। थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा। आपको जो भी चीज समझ में नहीं आती है वो आप किसी अपने फ्रेंड को, ठीक है ना, कभी-कभी क्या होता है, सबसे समझने का, किसी चीज को समझने का सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि हम इस चीज को किसी और को समझा दे, ठीक है ना। अगर आप किसी और को, अगर मैंने आपको एक कंसेप्ट सिखाया और अगर आपको उसमें डाउट है तो एक काम कीजिए, आप मिरर के सामने खड़े होकर के अपने आप को वो कंसेप्ट समझाइए। अगर आप अपने आप को कंसेप्ट समझाते हो तो आपके बहुत सारे डाउट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। आ रही है बात समझ में? आ रही है बात समझ में? ठीक है ना। Teaching is the best way of learning. आ रहा है सर, आ रहा है सर, समझ में आ रहा है सर, बिल्कुल समझ में आ रहा है। देखिए, तो potential and potential difference, sir अभी तो पढ़ा है आपने, पोटेंशियल, potential difference क्या होता है बेटा? वो जो है ना वो ग्रेविटेशन के फॉर्म वाला था। समझ में आ रहा है आपको? जब आप ऑब्जेक्ट को यहां से उठा के यहां के यहां पे लेके जा रहे हो तो आपको ग्रेविटी अट्रैक्ट कर रही है और ग्रेविटी के अगेंस्ट आप काम कर रहे हो। जब आप ग्रेविटी के अगेंस्ट काम करोगे तो ग्रेविटी के अगेंस्ट जो एनर्जी आपने यूज की वही एनर्जी इसके अंदर स्टोर हो जाएगी। समझ में आ रही बात आपको?
तो यहाँ पे जो अट्रैक्टिव फोर्स है वो ग्रेविटेशनल अट्रैक्टिव फोर्स है। लेकिन आज हमको बात करनी है इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में, electric potential के बारे में, electric potential difference के बारे में बात करनी है। जो हमने यहाँ पे वाटर का एग्जाम्पल लिया, जो हमने यहाँ पे वाटर का एग्जाम्पल लिया तो वहां पे आपको ग्रेविटेशन potential difference की बात की जा रही थी। समझ में आ रही है आपको बात? वहां पे ग्रेविटेशनल potential difference की बात की जा रही थी और यहाँ पे आपको ये जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको ध्यान में रखना है और वो आपको ध्यान में रख के यहाँ पे electric potential and electric potential difference के बारे में आपको बात समझनी है। बिल्कुल समझेंगे सर, रेडी सर, आप पढ़ाओ सर, हम रेडी है सर, बिल्कुल समझेंगे, बिल्कुल समझेंगे। देखो पोटेंशियल एंड potential difference क्या होता है, इसको समझने के लिए हमने क्या किया, इक्विपमेंट्स ले लिया हमने। हमने क्या लिया, टू प्लास्टिक बॉटल, हमने दो प्लास्टिक की बॉटल ले लिए। उसके बाद में हमने रबर ट्यूब ले लिया, दो हमने रबर ट्यूब ले लिए। उसके बाद में हमने क्लैंप, क्लैंप ले लिया, वाटर ले लिया। समझ में आ रहा है आपको? तो हमने एक पहली वाटर बॉटल ली, दूसरी वाटर बॉटल ली हमने, और इन दोनों वाटर बॉटल को हमने एक ट्यूब से कनेक्ट किया जो आप यहां पे दिख रही है। हमने पहले वाली वाटर बॉटल को दूसरे वाली वाटर बॉटल के साथ में कनेक्ट किया, लेकिन यहां पे हमने एक ट्यूब का इस्तेमाल किया है। आ रही क्या बात समझ में? हमने यहां पे एक ट्यूब का इस्तेमाल करके इन दोनों वाटर बॉटल को कनेक्ट कर दिया और यहां पे हमने एक चिमटा लगा दिया। सर चिमटा, चिमटा मतलब क्लैम्प, क्लैंप लगा दिया वहां पे। समझ में आ रही है आपको बात? तो हमने यहाँ पे क्लैंप लगा दिया। क्लैंप लगाने के बाद में पहले वाली वाटर बॉटल दूसरे वाली वाटर बॉटल के साथ में कनेक्ट हो गई। बिल्कुल सही बात है सर। आगे, अरे रुको जरा, सब्र करो। वाटर, ठीक है ना, इस प्रकार से हमने इक्विपमेंट को सेट किया। अब देखो प्रोसीजर क्या करनी है। Set up the experiment as shown in the figure. वाह वाह वाह, ठीक है ना। फिगर में क्या बोला है, एक काम करो पहले अटैच कर दो इस प्रकार से, तो हमने अटैच कर दिया। अब हमको करना ये है, अब हमको करना ये है भैया कि हमको इस क्लैम्प को यहां से हटा देना है और जैसे ही हम क्लैम्प को हटाते हैं हमें देखना है कि वहां पे क्या हो रहा है। चलिए अगले डायग्राम में देखते हैं कि भैया आगे क्या होगा। तो जैसे ही आप क्लैम्प को हटाते हो तो ऊपर वाली बॉटल से जो पानी है वो नीचे वाली बॉटल की तरफ जाने लगता है। सर ये तो हमको भी पता था कि जैसे ही आप क्लैम्प को हटाएंगे यहां से पानी उधर ट्रांसफर हो जाएगा, लेकिन इसको कनेक्ट करना है electricity के पोटेंशियल के साथ में, electricity के potential difference के साथ में इसको कनेक्ट करना है। कैसे कनेक्ट करोगे तुम, वही तो समझा रहे हैं ना हम यहाँ पे। अरे देखो भैया इधर देखो, what happens when the clamp is remove. अरे क्या होगा जब आप क्लैम्प को रिमूव करोगे, क्या होगा? देखो इसका आंसर लिखते हैं, water will start flowing, water will start flowing, water will start flowing Water will start flowing from upper bottle to lower bottle, upper level to lower level, lower level. हाँ सर, हाँ हाँ सर, ये एकदम सही बात है सर। चलो आगे बढ़ते, आगे बढ़ते। Does the water stop flowing? क्या होगा कि आप तो क्लैम्प को हटा दोगे, क्लैम्प को हटाने के बाद में वाटर तो फ्लो हो रहा है, ऊपर वाली बॉटल से नीचे वाली बॉटल की तरफ वाटर जो है वो फ्लो हो रहा है। सर बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन क्या, क्या हुआ थोड़ी देर के बाद में वाटर तो फ्लो हो रहा था, कंटिन्यूअसली वाटर फ्लो हो रहा था, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आया कि जो है वाटर का जो फ्लो है वो भैया रुक गया, वाटर भी फ्लो ही नहीं हो रहा है। पहले वाली बॉटल से दूसरी वाली, दूसरी वाली बॉटल की तरफ पानी जा रहा था, फ्लो हो रहा था, बहुत अच्छे तरीके से प्रोसेस चल रही थी, लेकिन एक पॉइंट आया, उस पॉइंट के बाद में वाटर का फ्लो होना ही बंद हो गया। सर ऐसा क्यों हुआ? अरे वही तो पूछ रहे हैं ना, ये ऐसा क्यों हुआ, तो बताओ, आंसर दो, आंसर बताना है तुमको। Does the water stop flowing? Why? Yes, water stop flowing because, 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 what is because sir? Because, because the level, level of water, level of water in two bottles, in two bottles, level of water in two bottles become equal, becomes equal. Level of water in two bottles become equal, that's why they are not flowing from one point to another point, sir. Very good sir. Okay, अगला पार्ट देखते हैं। What will you do to keep the water flowing for a longer time? क्या करना है पड़ेगा आपको अगर आप चाहते हो भैया, अगर आप चाहते हो कि यहां से इस एंड से दूसरे एंड तक वाटर कंटिन्यूअसली फ्लो होता रहे, तो आपको क्या करना पड़ेगा? आपको इस बॉटल से पानी निकाल के इस बॉटल से फिर में इस बॉटल से पानी निकाल के फिर से आपको इस बॉटल में डालना पड़ेगा। अगर आप कंटिन्यूअसली ऐसा करते हो, वाटर को इधर से निकाल के इधर डालते रहते हो, तो कंटिन्यूअसली वाटर का फ्लो चलता रहेगा, ठीक है ना। तो ठीक है ना, ये सिलसिला, ये सिलसिला है वाटर के फ्लो का और ये चलता रहेगा, ये सिलसिला है वाटर के फ्लो का और ये चलता रहेगा। अगर आप ऐसा करोगे कि ऊपर वाली बॉटल से जब नीचे वाली वाटर में पानी फ्लो हो रहा है तो नीचे वाली बॉटल से पानी निकाल के आपको फिर से ऊपर वाली बॉटल में डालना पड़ेगा, तब जा करके इसका जो फ्लो है वो कंटिन्यू होता रहेगा, अदरवाइज ये जो फ्लो है वो रुक जाएगा। What will you do to keep the water flowing for a longer duration? ठीक है ना। We will, we will remove water, remove, we will remove water, water from lower bottle, from lower bottle, lower bottle and fill it again and fill it, fill it again, fill it again in first bottle. वाह सर, वाह वाह वाह, ऐसा भी होता है क्या? अरे ऐसा ही तो होता है ना, अरे ऐसा ही होता आ रहा है और ऐसा ही होता रहेगा। ऊपर से, ठीक है ना, पहाड़ों से, हिमालय से नदी निकलती है, उसके बाद में ओशन में जाती है फ्लो होते होते, और ओशन का जो पानी है उसकी, उसके वाटर के सरफेस को, वहाँ पे वाटर के सरफेस के ऊपर सनलाइट गिरती है बहुत ज़्यादा इंटेंस, और इंटेंस सनलाइट वहाँ पे गिरने के बाद में वाटर इवेपोरेट होता है, और इवेपोरेट होकर उसके फिर से क्लाउड बनते हैं, और क्लाउड ऊपर जाते हैं, और फिर से जो ही, अ, मतलब पहाड़ों का एरिया होता है वहाँ पे फिर से बारिश होती है, और फिर से बारिश होने के बाद में फिर से वाटर का फ्लो जो है चालू रहता है। अगर आपने यहाँ पे इवेपोरेशन को रोक दिया तो मुझे बताओ क्या ऊपर से पानी फिर से आने वाला है क्या? अरे आएगा ही नहीं ना भैया। इवेपोरेशन हो रहा है कंटिन्यूअसली ओशन के वाटर का, इसलिए क्लाउड्स बन रहे हैं। और ये जो क्लाउड्स है वो जहाँ पे बहुत ज़्यादा झाड़ी है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा, ठीक है ना, जहाँ पे हाइट है, माउंटेन्स है, उस माउंटेन के एरिया में धुआंधार बारिश होती है, और धुआंधार बारिश होने के कारण वहाँ से नदियाँ निकलती है और फिर से ओशन की तरफ पानी फ्लो होना शुरू हो जाता है। यहाँ पे क्या हो रहा है, इस वाटरफॉल में वाटर नीचे आ रहा है, लेकिन ये वाटर डेफिनेटली फाइनली कहाँ पे जाने वाला है, ये वाटर डेफिनेटली फाइनली कहाँ पे जाने वाला है, ओशन के अंदर ही जाने वाला है। इसलिए जो प्रोसेस है, जो साइकिल है, वो कंटिन्यूअसली शुरू रहेगी, ठीक है ना। इसलिए हमने क्या बोला, क्या बोला सर, हमने बोला if you want to continue the flow of water from one bottle to another bottle, we will remove the water from lower bottle and fill it again in the first bottle, that is bottle at upper level. उसको वहां पे फिल करेंगे, उसके बाद में कंटिन्यूअसली वाटर का जो फ्लो है वो चलता रहेगा, चलता रहेगा। वेरी गुड। आ, यहाँ पे आपको एक बहुत मजेदार, बहुत ही कंसेप्ट वाली बात यहाँ पे कही गई है, इसको हम फिर से एक बार समझेंगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे, यहाँ से कहानी में ट्विस्ट आने वाला है, और ये जो ट्विस्ट है वो आपको बहुत ज्यादा नॉलेज देके जाने वाला है। तो देखिए ट्विस्ट क्या है कहानी का। कहानी हमें ये बोलती है, यहाँ पे क्लाइमैक्स पे आने के बाद में कहानी आपको ये बोलती है कि जस्ट लाइक वाटर, बात को समझो, बात को समझो, बात स्टोरी का क्लाइमैक्स आपको क्या बोलता है, जस्ट लाइक वाटर, मतलब यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है वाटर का current के साथ में, वाटर का चार्ज के साथ में। समझ में आ रही है आपको बात? देखो अगर एयर फ्लो हो रही है तो उसको बोला जाएगा एयर का current है, एयर current है। अगर वाटर फ्लो हो रहा है तो उसको बोला जाएगा वाटर current है। उसी प्रकार से अगर चार्ज फ्लो हो रहा है तो उसको बोला जाएगा electric current. ठीक है, समझ में आ रही है आपको बात? एयर current अगर एयर फ्लो हो रही है तो, वाटर current अगर वाटर फ्लो हो रहा है तो, और electric current अगर इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं तो, अगर चार्ज फ्लो हो रहा है तो। इसलिए क्या बोला गया है, वाटर को कंपेयर किया गया है इलेक्ट्रॉन के फ्लो के साथ में, चार्ज के फ्लो के साथ में। Just like water, the flow of electron, flow of electric charge, yes, just like water, the flow of electric charge between the two points depend on a kind of electric level at those point. अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, बात को समझो, बात को समझो, अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक अगर वाटर फ्लो हो रहा है, बात को समझो जरा, अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक अगर वाटर फ्लो हो रहा है, इसका मतलब ये दोनों ही पॉइंट अलग-अलग एनर्जी लेवल पे है। इसको बोला जाएगा पोटेंशियल एनर्जी लेवल। क्या बोला जाएगा? दोनों, दोनों ही जो ऑब्जेक्ट है वो different different potential energy level पे काम कर रहे हैं। Potential energy level, potential energy level, ठीक है ना। तो अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ अगर वाटर फ्लो हो रहा है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी लेवल अलग है और इसकी पोटेंशियल एनर्जी लेवल अलग है। इसीलिए वाटर जो है वो फ्लो हो रहा है from point A to point P, point A to point B. उसी प्रकार से अगर, उसी प्रकार से अगर क्या पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ, उसी प्रकार से पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ अगर चार्ज फ्लो हो रहा है, यहां पे वाटर फ्लो हो रहा था सर, और यहां पे सर क्या फ्लो हो रहा है, यहां पे फ्लो हो रहा है चार्ज, यहां पे फ्लो हो रहा है चार्ज। तो अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ चार्ज मूव होता है तो आप क्या बोलोगे कि ये दोनों ही पॉइंट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रिक लेवल पे है, इलेक्ट्रिक लेवल पे है, ठीक है ना। ये दोनों ही point different different electric level पे है। अगर ये दोनों ही point different different electric level पे है तभी पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ जो है वो चार्ज फ्लो हो रहा है। यहां आप यहां पे समझो कि पॉइंट ए की पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है इसलिए पॉइंट बी की तरफ चार्ज फ्लो हो रहा है। उसी प्रकार से यहां पे पॉइंट ए की इलेक्ट्रिक लेवल ज्यादा है इसलिए पॉइंट ए से पॉइंट बी तक चार्ज फ्लो हो रहा है, ठीक है ना। और इसी इलेक्ट्रिक लेवल को बोला जाएगा electric potential. ऐसे ही इलेक्ट्रिक लेवल को बोला जाएगा electric potential. बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? ये जो मेरा फोटो है यही हमने यहां से कैप्चर करके इस फोटो को हमने यहां पे लगाया था। समझ में आ रही है आपको बात? ये सही है, एकदम सही है सर।
एकदम सही है, बिल्कुल सही है सर, आपकी बात एकदम सही है सर। अरे मेरी बात नहीं, ये बुक में दिया गया है आपको कि अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक अगर चार्ज फ्लो होता है, मतलब समझ लो कि दोनों में इलेक्ट्रिक लेवल का डिफरेंस है, पॉइंट ए की इलेक्ट्रिक लेवल ज्यादा है, पॉइंट बी की इलेक्ट्रिक लेवल कम है, इसलिए जो चार्ज है वो पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ ट्रांसफर हो रहा है। <clears throat> ठीक है ना बेटा? तो इसी इलेक्ट्रिक लेवल को बोला जाएगा पोटेंशियल, ठीक है ना? हम बोलेंगे potential at point A is greater than the potential at point B. Yes, ये झूठ है, ये झूठ है। मोटू, मोटू कुछ बोल रहा है आपको, अरे झूठ बताया जा रहा है आपको, आपको किसी बात में कहीं पे दाल में कुछ काला है, इसलिए मोटू क्या बोल रहा है कि भैया झूठ है। क्या झूठ है, ठीक है ना? तो मोटू के इस गुस्से का कारण क्या है, इसको हम समझने वाले अब कि ये मोटू के गुस्से का कारण क्या है, पूरा समझेंगे कि मोटू भाई साहब यहाँ पे गुस्सा क्यों है। तो मोटू भाई साहब के गुस्से का कारण क्या है मैं आपको भी बताता हूँ। यस, क्योंकि मैं कार्टून का पूरा एपिसोड देख के आया हूँ। देखिए यहाँ पे पूरा एपिसोड, जो पूरा एपिसोड नहीं देखेगा उसको समझ में नहीं आएगा कि मोटू झूठ है ऐसा क्यों बोल रहा था। तो देखिए जरा, a positive terminal of a battery is at higher potential and negative terminal of a battery is at lower potential. बात को समझ, बात समझ में है आपको? देखो ये अगर आपने, ये है बैटरी का सिंबल, एक्चुअली अगर मैं ऐसा लिखूं तो इसको बोला जाएगा सेल। क्या मैंने बोला? अगर मैं ऐसा लिखूं तो इसको बोला जाएगा सेल, इसको सेल बोला जाएगा। आ रही है बात समझ में? इसको सेल बोला जाएगा। लेकिन अगर मैं बहुत सारे सेल को सीरीज में कनेक्ट करूं तो इसको cells connected in series, cells connected in series is called as, is called as, cells connected in series is called as battery. B A double T E R Y. Cells connected in series is called battery. आपको बात समझ में आ रही है मेरी? हाँ, तो इसको सेल नहीं बोला जाएगा, इसको बैटरी बोला जाएगा। अगर आप इंडिविजुअल, इंडिविजुअल अगर लेते हो तो उसको सेल बोला जाएगा, ठीक है ना। चलो हाँ, ये नोट कर लो, इसका स्क्रीनशॉट निकालो क्योंकि इसको मैं मिटाने वाला हूं। इसका स्क्रीनशॉट सबने निकाल लिया। वन टू एंड थ्री।
ठीक है ना, निकाल लो स्क्रीनशॉट, इसको मैं अभी मिटाने वाला हूं क्योंकि मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखनी है। फटाफट फटाफट चलिए यहाँ पे मैं शुरुआत करता हूँ। यहाँ पे आपको मैं पॉइंट नंबर वन को सिखाने वाला था। तो पॉइंट नंबर वन अपने को ये बोलता है कि भैया अगर आपने यहाँ पे बैटरी ली है तो ये है बैटरी का पॉजिटिव पोल, ये है बैटरी का निगेटिव पोल, ये बैटरी का पॉजिटिव पोल, ये बैटरी का निगेटिव पोल। तो क्या बोला गया है कि positive terminal of a battery, positive terminal of a battery is at higher potential. मतलब भैया जो पॉजिटिव पोटेंशियल है उसका पोटेंशियल हायर है, इसका पोटेंशियल हायर है, इसका पोटेंशियल हायर है। यस। और दूसरी बात क्या बोली गई है देखो, at the negative terminal of a battery is at lower potential. और जो निगेटिव पोटेंशियल है, निगेटिव टर्मिनल है बैटरी का, उसको बोला जाएगा भैया कि ये लोअर पोटेंशियल पे है। बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही सर, हम मान गए, मान गए सर, मान गए। जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है वो हायर पोटेंशियल पे होता है और जो निगेटिव टर्मिनल होता है वो लोअर पोटेंशियल पे होता है। हमने मान लिया सर, बिल्कुल सही बात है, आपने बोल लिया, हमने मान लिया, ठीक है, ओके। चलो दूसरा पॉइंट, ठीक है ना। लेकिन सर आपने ये तो बताया ही नहीं कि मोटू के गुस्से का कारण क्या है। अरे रुको जरा, बताता हूं मैं। दूसरा देखो, दूसरा क्या कमेंट है, दूसरा जो है यहां पे बात क्या कही गई है, एक्चुअली इलेक्ट्रॉन्स, how electrons, अरे भैया फ्लो था यहाँ पे, ऑपरेटर ने गलती कर दी, यहाँ पे फ्लो चाहिए था ना भाई। ये actually electrons flow from the negative terminal to the positive terminal of a battery. यहां पे कुछ गड़बड़ है, हमने यहाँ पे बैटरी बनाई, यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में बोला गया कि जो पॉजिटिव टर्मिनल है बैटरी का वो हायर पोटेंशियल पे होता है, हमने मान लिया। नेगेटिव टर्मिनल जो होता है बैटरी का वो लोअर पोटेंशियल पे होता है, हमने मान लिया। लेकिन पॉइंट नंबर टू में तो कुछ गड़बड़ हो रही है। गड़बड़ क्या है? Actually electrons flow from the negative terminal of the positive negative terminal to the positive terminal of a battery. यहां पे तो कुछ गड़बड़ है दाल में। इनका कहना यह है कि भैया नेगेटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रॉन्स है वो पॉजिटिव टर्मिनल पे जाएंगे। पर हमने तो सुना था कि जहां पे इलेक्ट्रॉन ज्यादा, हम ऐसा सोच रहे थे कि जहां पे इलेक्ट्रॉन ज्यादा उसका पोटेंशियल बहुत ज्यादा और जहां पे इलेक्ट्रॉन कम उसका पोटेंशियल बहुत कम, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहां से यहां पे फ्लो होंगे। लेकिन आप तो बोल रहे हो आप तो बोल रहे हो कि भैया निगेटिव टर्मिनल का पोटेंशियल बहुत कम होता है, ठीक है ना। अगर निगेटिव पोटेंशियल का टर्म, निगेटिव टर्मिनल का पोटेंशियल कम होता तो यहाँ पे चार्ज इधर, इधर से इधर क्यों, क्यों फ्लो होता, फिर यहाँ पे तो गड़बड़ है, ठीक है ना। और देखिए कहानी में कुछ और क्लाइमैक्स, कहानी में और कुछ ट्विस्ट है क्या? लेकिन यहाँ पे थर्ड पॉइंट क्या बोला गया है, थर्ड पॉइंट ये बोलता है but we consider that the positive charge flow from the positive terminal to the negative terminal of the battery and it makes the current. इसीलिए जो मोटू भाई साहब है वो गुस्सा क्यों हो रहे थे? अरे एक्चुअली इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है negative terminal of the battery से positive terminal of the battery की तरफ, लेकिन हमने ऐसा माना है, हमने ऐसा मान लिया है, हमने ऐसा मान लिया है, क्या मान लिया है कि but we consider that the positive charge flow from the positive terminal to the, to the negative terminal of the battery and it makes current. हाँ, अरे यार, इसलिए तो ये गुस्सा हो रहा था, इसलिए तो मोटू बोल रहा था ये झूठ है। ये झूठ क्या है? हम ऐसा मानते हैं, पहले लोगों ने ऐसा मान लिया था कि देखो ये है आपकी बैटरी और ये है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये है बैटरी का निगेटिव टर्मिनल। और जो है लोग ऐसा मानते थे पहले कि अगर आपने सर्किट बनाया, अगर आपने सर्किट बनाया तो सर्किट बनाने के बाद क्या होता है, सर्किट बनाने के बाद में होता है, लोग ऐसा मानते थे कि भैया पॉजिटिव चार्ज जो है ना, जो पॉजिटिव चार्ज है ना भैया, अरे वो पॉजिटिव टर्मिनल से निकलता है और निगेटिव टर्मिनल की तरफ जाता है, ऐसा लोग बोल रहे थे, ऐसा लोग बोल रहे थे कि जो बैटरी है, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल से पॉजिटिव चार्ज निकलता है और इसको घूम के ऐसा नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाता है। इसलिए तब से हमने ऐसा मान लिया एक्चुअली पॉजिटिव चार्ज फ्लो होता ही नहीं है। ये बाद में रिसर्च करके पता चला अपने को, बाद में हमने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने के बाद में हमको ये पता चला कि भैया पॉजिटिव चार्ज तो कोई नाम की चीज फ्लो होती नहीं है सर्किट में। लेकिन पहले हमने ऐसा मान लिया था, पहले हमने ऐसा मान लिया था कि पॉजिटिव चार्ज फ्लो होता है पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ, इसलिए इसका जो पोटेंशियल है, इसके पोटेंशियल को हमने बोला कि ये भैया हायर पे है और जहां पे पॉजिटिव चार्ज फ्लो होता है वहां पे लोअर पोटेंशियल है। ऐसा हमने पुराने जमाने में एंशिएंट टाइम पे हमने ऐसा मान लिया था, लेकिन बाद में पता चला कि ऐसा होता ही नहीं है। इसलिए मोटू भाई सर यहाँ पे अपने को ये बोल रहे हैं कि ये सरासर झूठ है, ये सरासर झूठ है, क्योंकि देखो, क्योंकि बात यह है actually electrons flow from the negative terminal to the positive terminal of the battery, ठीक है ना। एक्चुअली इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है, कहां से कहां तक फ्लो होता है इलेक्ट्रॉन्स का? निगेटिव टर्मिनल से बैटरी के पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ, ठीक है ना। एक्चुअली कंडीशन ये है, लेकिन पहले के जमाने में ऐसा एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो चुका था कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो फ्लो होता है पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ, और ये जो चार्ज फ्लो होता है वही बनाता है आपका current, वही बनाता है आपका current. समझ में आ रहा है आपको? जब मैं छोटा था, और सब छोटे होते हैं, लेकिन जब मैं छोटा था तब डीडी नेशनल पे एक सीरियल आती थी, ठीक है ना, तरंग नाम की, ठीक है ना, आप उसके वीडियोस देख सकते हो जाके। वहां पे गाना बहुत ज़्यादा फेमस हो, होता था, एक बहुत फेमस गाना था वहां पे, ऐसा आता था गाना, जैसे वो शो चालू होता था वहां पे ऐसा एक गाना आता था, एनसीईआरटी लेकर आया तरंग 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 तरंग। ये बहुत एक बहुत बढ़िया एक शो होता था, बहुत साइंस के वहाँ पे एक्सपेरिमेंट बताए जाते थे, बहुत इंटरेस्टिंग वो एपिसोड होता था, हर उसके एपिसोड। तो यहाँ पे current का नाम सुन के मुझे तरंग का नाम याद आ गया, ठीक है ना। लेकिन अब वो जमाना नहीं रहा, अब वो बात नहीं रही, अब तो सब कुछ आर्टिफिशियल हो चुका है, अब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ चुका है, ह्यूमन की तो वहां पे वैल्यू ही कम हो चुकी है। लेकिन देखेंगे आगे क्या होता है, ठीक है ना, फेस करना हमारे हाथ में है ओनली। देखिए तो यहाँ पे हमने बैटरी ले ली, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल। तो यहाँ से हम मानते हैं कि पॉजिटिव चार्ज निकलता है, नेगेटिव टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाता है, और ये जो पॉजिटिव चार्ज यहाँ से यहाँ पे निकल रहा है उसी को बोला जाता है current, और current का सिंबल लिखा जाता है I, capital I the symbol of current, and current shows that, current says that the positive charge is flowing from the positive terminal to the negative terminal of the battery. मुझे लगता है बहुत सारी चीजें आपको समझ में आ गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे आपको क्या बोला गया है, ठीक है ना। यहाँ पे स्टैंड विद इंसुलेटिंग कवरिंग, मतलब हमने क्या किया, हमने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट लिया, इसके ऊपर हमने इसको हमने पॉजिटिव चार्ज दिया है, और ये एक ऐसा, एक ऐसा इस यहाँ पे इंसु, ये यहाँ पे स्टैंड है, लेकिन स्टैंड पे इंसुलेशन दिया गया है, ठीक है ना, क्योंकि हमको चार्ज सिर्फ यहाँ पे रखना है। यहाँ पे जो बलून टाइप जो आपको दिख रहा है, यहाँ पे आपको जो एक, अ, क्या बोलते हैं, क्यूबॉइड की तरह कोई भी चीज आपको दिख रही है, तो वहीं पे अपने को चार्ज रखना है और उस चार्ज को नीचे ना ट्रांसफर हुए, बस इसलिए हमने स्टैंड, स्टैंड को क्या किया है, इंसुलेशन दिया गया है स्टैंड को, ठीक है ना, स्टैंड विद इंसुलेटिंग कवरिंग। तो हमने यहाँ पे स्टैंड रखा और स्टैंड को हमने क्या किया, इंसुलेशन लगाया है, और ताकि चार्ज नीचे ना आए, चार्ज यहाँ पे भी, यहाँ पे ही रहे, वो जो स्क्वायर या फिर जो वहाँ पे जो भी एक आपको ऑब्जेक्ट दिख रहा है उसी के ऊपर चार्ज रहे। तो अब यहाँ पे है ऑब्जेक्ट ए, यहाँ पे चार्ज पॉजिटिव, यहाँ पे चार्ज दिया गया है। उसके बाद में दूसरा स्टैंड है, इसको भी हमने इंसुलेशन का कवरिंग दिया हुआ है, इसके ऊपर भी हमने एक ऑब्जेक्ट रखा है जिसके ऊपर निगेटिव चार्ज है। तो हम बोल-, हम क्या बोल रहे हैं कि हाई electric potential, जो पॉजिटिव चार्ज है उसको बोला जा रहा है कि हाई electric potential पे है, और जो निगेटिव पोटेंशियल पे जिसको निगेटिव चार्ज दिया गया है इसको बोला जा रहा है कि वो लो electric potential पे है, ठीक है ना। अब इसको पॉजिटिव चार्ज दिया है, इसको निगेटिव चार्ज दिया है, और उसके बीच में एक वायर लगाई है। आ रही बात समझ में? उनके बीच में क्या लगाई है? उनके बीच में एक वायर लगाई है, और वहां पे वायर लगाने की वजह से यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज बॉडी की तरफ से निगेटिवली चार्ज बॉडी की तरफ हम ऐसा मान रहे हैं कि भैया current फ्लो हो रहा है, लेकिन एक्चुअली current फ्लो होता नहीं है। आपको पता है, आपको पता है कि जो निगेटिव टर्मिनल होता है वहां से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और पॉइंट ए की तरफ जाते हैं। यस, देखो, the difference between the values of potential at two points A and B is called the potential difference between them. तो potential difference किसको बोलते हैं? हमने बोला था, क्या बोला था सर आपने? देखो मैंने बोला था कि अगर चार्ज पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जा रहा है तो ये दोनों ही पॉइंट अलग-अलग इलेक्ट्रिक लेवल पे है। तो इसकी इलेक्ट्रिक लेवल क्या है और इसकी इलेक्ट्रिक लेवल क्या है, दोनों का अगर आप डिफरेंस लेते हो तो आपको मिलेगा उन दोनों के बीच का potential difference. आ रही बात समझ में? यही बात यहां पे बोली गई है, यही बात यहां पे बो-, बोली गई है कि difference between the values of potential at two points, point A पे क्या वैल्यू है पोटेंशियल की, पॉइंट बी पे क्या वैल्यू है पोटेंशियल की, इनका अगर आप डिफरेंस निकालोगे पोटेंशियल का तो आपको समझ में आएगा कि इन दोनों के बीच में potential difference कितना है, ठीक है ना। इसका पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल, दोनों के पोटेंशियल का डिफरेंस लेना है तो आपको मिलेगा PD, potential difference between that two points, ठीक है ना। देखो, work has to be done against the electric field to take a positive charge from a point of lower potential to a point of higher potential. ये आपके बुक का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है ना। ये आपको समझेगा नहीं, इसको मैं आपको बहुत डीपली समझाने वाला हूं, बात को समझो क्या है, ठीक है ना। पहले तो आपको ये समझ में आ गया कि पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ जो है current का फ्लो हो रहा है, ठीक है ना। पॉजिटिव चार्ज फ्लो हो रहा है from positive positively charge body A to the negatively charge body B, ठीक है ना।
अब इनका कहना है कि work has to be done against electric field to take a positive charge from a point of lower potential to a point of higher potential. ये आपको नहीं समझेगा, मैं आपको बहुत डिटेल में समझाता हूँ, इसको ध्यान दीजिए इसकी तरफ कि मैं क्या समझाने वाला हूँ। देखिए, ये है आपकी बैटरी, ये है आपकी बैटरी, और बैटरी को यूज करने के बाद हम क्या करेंगे, बैटरी को हमने लिया और हमने यहाँ पे लगाया सर्किट, हमने वायर लगाया, इसमें बहुत सारे डिवाइसेस है बीच में, यहाँ पे प्लग की है, यहाँ पे हमने बल्ब लगाया, यहाँ पे हमने और कुछ लगाया, यहाँ पे और कुछ लगा हुआ है, और फाइनली जो सर्किट है वो कंप्लीट हो रहा है। ये बात नहीं है, बात कुछ और है। बात क्या है सुनो, ऐसा बोला जाता है कि जो पॉजिटिवली चार्ज टर्मिनल है, जो पॉजिटिव टर्मिनल है बैटरी का, उसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा होता है, बहुत हायर पोटेंशियल पे वो टर्मिनल होता है। और जिसको निगेटिव चार्ज है, बैटरी का जो निगेटिव टर्मिनल है वहाँ पे पोटेंशियल बहुत कम होता है, वहाँ पे पोटेंशियल बहुत कम होता है। ऐसा हमने मान लिया, ऐसा हमने मान लिया। और बात को समझो, बात यह है कि पॉजिटिव टर्मिनल से current निकलेगा, ठीक है ना, बल्ब में से जाएगा current, निकल करके फिर से वापस आएगा, यहाँ पे जाएगा। अब इन्होंने क्या बोला कि higher potential to lower potential तो चार्ज चला गया, जो भी हमने यहाँ से पॉजिटिव चार्ज को निकाला था वो ऐसा चार्ज घूम के पूरा पॉजिटिव से निकला, निगेटिव पे पहुँच गया, कोई बात नहीं, पहुँच गया, एकदम सही बात है, पहुँच गया सर। लेकिन यहाँ पे तो पहुँच जाएगा, लेकिन आपको वर्क करना पड़ेगा कि ये है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये है बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल। आप बाहर की दुनिया में, आप बाहर के सर्किट में, आप एक्सटर्नल सर्किट में तो चार्ज को पूरा घुमा लेंगे, क्योंकि हायर टू लोअर जा रहा है, पानी ऊपर से नीचे आ रहा है, तो ये तो बहुत सिंपल है भैया। लेकिन अगर आपको, अगर आपको लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल पे अगर चार्ज को लेके जाना है तो आपको वर्क डन करना पड़ेगा, ठीक है ना। पानी ऊपर से तो नीचे आ जाएगा, टाकी से पानी ऊपर से ग्राउंड फ्लोर पे लाने के लिए हम सिर्फ टैप को ओपन करते हैं, जैसे हम टैप को ओपन करते हैं पानी ऊपर से नीचे आना शुरू हो जाता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है, समस्या ये है कि जब नल आता है, जो ग्राउंड लेवल पे जो टाका है वहाँ पे पानी भरता है, उस पानी को ऊपर के टाकी में भेजने के लिए आपको मशीन को ऑन करना पड़ता है, मोटर को ऑन करना पड़ता है। जब आप मोटर को ऑन करते हो ना, तभी उस मोटर की वजह से वर्क डन करके, इलेक्ट्रिकल वर्क डन करके, या फिर खुद पानी के बकेट ग्राउंड फ्लोर से ऊपर तक लेके जाने के लिए आपको वर्क डन करना पड़ता है, ठीक है ना। यही बात इन्होंने बोली है। अगर आपको समझ में आ गया होगा कि work has to be done against the electric field to take a positive charge from a point of lower potential to the point of higher potential. आपका जो चार्ज है आपका जो पॉजिटिव चार्ज है वो higher potential to lower potential तो चला जाएगा सर, आपका चार्ज जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव पोटेंशियल पे तो चला जाएगा सर, लेकिन नेगेटिव पोटेंशियल से मतलब लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल पे उसको फिर से लाने के लिए आपको इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट बहुत ज्यादा वर्क करना पड़ेगा, तभी जाकर के ये चार्ज फिर से यहाँ पे जाएगा और फिर से यहाँ पे जाके फिर से यहाँ पे फ्लो होगा, मतलब current का फ्लो कंटिन्यूअसली चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। आ रही है बात समझ में? हम ट्राई कर रहे हैं भैया कि हम आपको हर एक वर्ड का मीनिंग समझाए, ठीक है ना, लेकिन आपको ही उतना ही पेशेंस के साथ में पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है ना। कुछ लोग डाउट भी पूछते हैं और जब मैं डाउट बताने जाता हूँ तो रुकते भी नहीं है, ठीक है ना। ऐसा दोनों तरफ आपको काम नहीं चलेगा। अगर आपके दस डाउट है तो दस डाउट अगर जब तक कंप्लीट नहीं होते तब तक आपको वीडियो भी देखना पड़ेगा ना, पड़ेगा कि नहीं? बिल्कुल देखना पड़ेगा। चलिए, जो मैंने पढ़ाया उसके ऊपर सोचो, फिर मैं और आगे बढ़ता हूं। हाँ ठीक है सर, आपने पोटेंशियल की तो बात कर दी, लेकिन मैं इसको डिफाइन कैसे करूं? मैं अगर कोई मुझे ये पूछता है कि ये ले सेल और इसके इसके ऊपर लिखा हुआ है ट्वेल्व वोल्ट, तो मुझे बताओ कि इसकी डेफिनेशन क्या है, कैसे मैं समझूं कि potential difference क्या है सेल का, कैसे समझाया जाए? तो सिंपली यहां पे देखिए, ये इसकी बातों में बहुत गहराई है, इसको बहुत डिटेल में समझना है। बात को समझो, बात को समझो जरा, मैं आपको जो समझाने वाला हूं उसको आपको बहुत ज्यादा ध्यान से समझना पड़ेगा। ये potential difference, ये जो वोल्टेज है वो क्या है, मैं आपको क्लियर समझाने वाला हूं। देखो, देखिए, ये है आपकी बैटरी, ये है आपकी बैटरी और ये है आपका सर्किट। सर्किट में प्लग की है, एमीटर है, डिवाइस है, रेजिस्टेंस है, जो भी है उससे उसको अपन बाद में देखेंगे। पहले ये देखो कि ये है आपकी बैटरी और ये है आपका सर्किट और उसके बाद में ये है आपका पॉजिटिव टर्मिनल और ये है आपका नेगेटिव टर्मिनल। समझ में आ रही बात? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ रही है। देखो, जैसे आप अपने घर से निकलते हो जैसे आप अपने घर से निकलते हो और अपने घर से निकलने के बाद आप स्कूल में जाते हो, आप स्कूल में जाते हो और स्कूल में जाने के बाद, स्कूल में जाने के बाद आपके अलग-अलग लेक्चर्स होते हैं और उस लेक्चर्स में आप लेक्चर करते करते आपकी एनर्जी खत्म होती है, इसलिए आपको मम्मी क्या करती है, टिफिन बांध के देती है और आप टिफिन लेके जाते हो और टिफिन लेकर के वहाँ पे खाते हो। मतलब घर पे भी खाना खाते हो, उधर जाके भी टिफिन, टिफिन खाते हो और टिफिन खाने के बाद में आप पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सारा लेक्चर आप करते हो और सारा लेक्चर करते करते आपकी एनर्जी खत्म हो जाती है और आप बाद में थके थके घर पे वापस आते हो। समझ में आ रही बात? तो आप, ठीक है ना, एक महान योद्धा घर से निकलता है स्टूडेंट और वो स्कूल में जाता है और स्कूल में जाने के बाद वहाँ भी पढ़ाई करता है और पढ़ाई करने के बाद फिर से घर पे वापस आता है। मतलब घर से निकलता है, घर पे वापस आता है। तो चार्ज जो है वो बैटरी के अंदर से निकलता है, सर्किट में घूमता है और फिर से बैटरी की तरफ वापिस आता है। चार्ज बैटरी से निकला, सर्किट में घूमा और फिर से बैटरी की तरफ वापिस आ गया। आ रही है बात समझ में? आ रही है क्या बात समझ में? बात को समझो। तो जिस प्रकार से आपको स्कूल में जाने के लिए और सारे लेक्चर्स को करने के लिए आपको जिस प्रकार से एनर्जी लगती है, उसी प्रकार से चार्ज को यहां से निकलने के बाद, चार्ज को यहां से निकलने के बाद पूरे सर्किट में घूमने के लिए और बैटरी में फिर से वापस आने के लिए, बैटरी में फिर से वापस आने के लिए चार्ज जो है, चार्ज बैटरी की तरफ एनर्जी की डिमांड करता है। समझ में आ रही बात? जैसे आपकी मम्मी आपके लिए टिफिन बना के देती है स्कूल में जाने के लिए, उसी प्रकार से ये जो चार्ज है वो बैटरी की तरफ जिद कर रहा है कि मुझे एनर्जी दो, मुझे एनर्जी दो, क्योंकि मुझे सर्किट में घूमना है और मुझे सर्किट में घूम के घर पे वापस भी आना है। इसलिए ये जो बैटरी है ना, उस चार्ज को एनर्जी देती है। वो चार्ज एनर्जी लेता है, चार्ज ने एनर्जी ले ली है, चार्ज ने एनर्जी ले ली। अब ये चार्ज जो है जब वो वायर के अंदर से जा रहा है तो कभी बल्ब बीच में आता है, कभी एमीटर बीच में आता है, कभी कोई रेजिस्टेंस बीच में आता है। तो जैसे आप पहला लेक्चर, दूसरा लेक्चर, तीसरा लेक्चर, चौथा लेक्चर कर रहे हो, उसी प्रकार से चार्ज जो है वो पहले बॉडी से, पहले रेजिस्टेंस से, उसके बाद में दूसरे रेजिस्टेंस से, उसके बाद में तीसरे रेजिस्टेंस से, उसके बाद में चौथे रेजिस्टेंस से, सारे रेजिस्टेंस के अंदर से जा रहा है। और जब वो सारे रेजिस्टेंस को क्रॉस कर रहा है, जब वो पूरे वायर को क्रॉस करके, पूरे सर्किट को क्रॉस करके अपनी सेल की तरफ वापिस आ रहा है, अपनी बैटरी में वापिस आ रहा है, तो उसको जो एनर्जी दी गई है बैटरी की तरफ से, वो सारी एनर्जी वहां पे यूज हो रही है, वो सारी एनर्जी वहां पे यूज हो रही है। आ रही बात समझ में? आ रही है क्या बात समझ में? मैं क्या बोल रहा हूं? तो समझ में आ रही है? तो ये जो बैटरी है वो बैटरी उस चार्ज को एनर्जी देगी और वो जो है एनर्जी यूज करेगा पूरे सर्किट में घूमने के लिए, ठीक है ना। तो एक्चुअल वर्क किसने किया है? एक्चुअल वर्क आपके मम्मी ने घर पे किया है। आपके मम्मी ने आपको टिफिन बना के दिया, आपके मम्मी ने आपको टिफिन बना के दिया और टिफिन बना के देने के बाद आपने खाना खाया और आप जो है स्कूल में जा रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, लेक्चर्स कर रहे हो और वापिस आ रहे हो। उसी प्रकार से सारा जो मेन काम है वो बैटरी करती है। बैटरी वर्क करती है किसके लिए? चार्ज के लिए। और ये जो वर्क है, इसी वर्क की वजह से जो चार्ज है, चार्ज जो है पूरा सर्किट में घूम के बैटरी में फिर से वापस आता है। इसलिए voltage is nothing but the work done. Voltage क्या है? वोल्टेज कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, वोल्टेज कोई बहुत डिफिकल्ट चीज नहीं है। Potential difference हम किस में काउंट करते हैं? Potential difference को हम वोल्टेज में काउंट करते हैं। और ये potential difference बहुत डिफिकल्ट चीज नहीं है, potential difference एकदम सिंपल है। Potential difference क्या है? Potential difference ये है कि जो वर्क डन हुआ है, जो वर्क डन हुआ है वो वर्क डन किसके ऊपर हुआ है? टोटल चार्ज के ऊपर, ठीक है ना। एक चार्ज थोड़ी है भैया, बहुत सारे चार्जेस है। सभी चार्जेस को सर्किट में घुमाने के लिए बैटरी ने जो वर्क डन किया है, that work done we called voltage. समझ में आ रहा है आपको? टोटल चार्जेस कितने हैं और टोटल चार्जेस के पीछे कितना वर्क डन करना वाला टोटल, तो हम यहां पे लेंगे total work done by the battery, total work done by the cell divided by total charges, ठीक है ना। जब हम ऐसा डिवीजन करेंगे तब अपने को मिलेगा work done, work done per unit charge upon one unit charge. समझ में आ रहा है? Work done upon one charge. समझ में आ रही है आपको बात? हम क्या बोलते हैं कि 100 लोग हैं तो 100 लोगों के लिए, 100 लोगों के लिए अगर 1000 जूल वर्क डन हो गया, ठीक है ना, 100 लोगों के ऊपर अगर एक हजार, 100 लोगों के ऊपर अगर 1000 जूल वर्क डन हो गया तो एक के पीछे कितना हुआ? तो आप क्या करते हो, आप क्या करते हो, ठीक है ना, work done, work done on one person, इसको निकालने के लिए आप क्या करते हो, आप ऐसा करते हो कि वर्क डन, आप ऐसा करते हो work done, total work done करते हो आप। आप क्या करते हो, आप लिखते हो टोटल वर्क डन, आप लिखते हो यहां पे टोटल वर्क डन, आप लिखते हो यहां पे total work done divided by total person, divided by total person.
ठीक है ना। तो आपने कितना काम किया, 1000 जूल काम किया। कितने लोगों के लिए? 100 लोगों के लिए किया, 10% के लिए, 10% के लिए किया आपने कितने, 100 लोगों के लिए 1000 जूल इतना काम किया आपने। तो आपको पता है कि 10 जूल वर्क हुआ है बिहाइंड वन पर्सन, ठीक है ना। उसी प्रकार से, उसी प्रकार से टोटल चार्जेस कितने हैं और टोटल चार्जेस के लिए सेल को कितना वर्क करना पड़ा, ये जब आप रेशियो निकालोगे तो आपको मिलेगा work done upon 1 unit charge. इसी को बोला जाएगा वोल्टेज, इसी को बोला जाएगा वोल्टेज। देखो जब मैंने आपको ये समझाया था, देखो जरा मैंने आपको समझाया था, ये जो है, ये जो है वाटरफॉल, ये जो धबधबा है, तो मैंने बोला था कि यहां से तो वाटर नीचे गिर जाएगा, कोई बात नहीं है, वाटर यहां से नीचे गिर जाएगा, लेकिन काम तुमको तब करना पड़ेगा जब तुम यहां से वाटर को यहां पे लेके जाने की कोशिश करोगे, ठीक है ना। लोअर टू अगर आप हायर जाते हो तब आपको काम करना पड़ेगा, समझ में आ रहा है आपको। जब बैटरी चार्ज को अपने अंदर से निकालती है, ठीक है ना, चार्ज जब सर्किट में फ्लो हो रहा होता है तो चार्ज क्या बोलता है, पहले मुझे एनर्जी दो, ठीक है ना। जब वो एनर्जी लेगा अपने जेब में, ठीक है ना, कुरकुरे का पैकेट, उसके बाद में चिप्स का पैकेट, उसके बाद में और कुछ चने फुटाने का पॉकेट अपने जेब में लेके जाएगा ना, और धीरे धीरे रास्ते में खाएगा, तो उस पूरे सर्किट को क्रॉस करके फिर से बैटरी में वापस आएगा, ठीक है ना। और उसको जो भी टिफिन बांध के दिया जा रहा है वो सब काम कौन कर रही है, आपकी बैटरी कर रही है। मतलब सर्किट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज है तो वो है बैटरी। वो बैटरी जो होती है, जो सेल होती है, वो जो एनर्जी है वो अपने चार्ज को देती है, और चार्ज जब एनर्जी लेता है तो वो सर्किट में घूम के फिर से बैटरी में वापस आता हो, वापस आता है। तो बैटरी ने जो काम किया, जो सेल ने काम किया, एक हर एक चार्ज के पीछे, एक चार्ज के पीछे, एक यूनिट चार्ज के पीछे सेल ने जो काम किया उसी को बोला जाएगा potential difference, ठीक है, उसी को बोला जाएगा potential difference. अब देखो potential difference की डेफिनेशन, potential difference इसकी डेफिनेशन क्या है, potential difference की डेफिनेशन क्या है, जरा इसको हम समझे, समझेंगे, ठीक है ना। It is the amount of work done, the amount of work done, the amount of work done, the amount of work done to, to move a positive charge, to move a unit charge, to move a unit charge, to move a unit charge, to move a unit, to move a unit charge, to move a unit charge throughout the circuit, throughout the circuit. समझ में आ रही है आपको बात?
The amount of work done to move a unit charge throughout the circuit, पूरे थ्रू आउट द सर्किट, पूरे सर्किट में चार्ज को घुमाने के लिए सेल को जो वर्क डन करना पड़ता है, that work done we called potential difference. ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, आपको समझ में आता है कि अगर हमें सर्किट में घूमना है तो हमें एनर्जी चाहिए, और वो जो एनर्जी है, ठीक है ना, वो आपको कौन दे रही है? आपकी मम्मी दे रही है। आपकी मम्मी आपको टिफिन बना के देती है, उसी प्रकार से चार्ज को बैटरी एनर्जी देती है और उसी एनर्जी का यूज करके, ठीक है ना, अब एनर्जी देनी है तो काम तो करना ही पड़ेगा। तो सेल जो काम करती है हर एक चार्ज के पीछे, उसी काम को बोला जाएगा potential difference. आ रही है बात समझ में? अब देखो, अगर मैं बोलता हूं कि वोल्टेज वन वोल्ट, ठीक है ना, वन वोल्ट, मैंने क्या बोला है? देखो मैंने ये बोला है आपको, मैंने ये बोला है कि potential difference is equal to work done upon charge, work done upon charge, ऐसा मैंने बोला है, ठीक है ना, ऐसा मैंने बोला था। क्या तू बिल्कुल वैसा है जैसा मैंने सोचा था। देखो तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि, यहाँ पे हम क्या बोलेंगे सर, यहाँ पे हम बोलेंगे कि भैया potential difference, इसको अगर मैं बोलूँ कि वन वोल्ट, तो वन वोल्ट का मतलब हो जाएगा कि वर्क डन कितना, अगर हम one joule of work done करते हैं, हम अगर one joule of work done करते हैं किसके लिए, वन कूलम ऑफ चार्ज के लिए, वन कूलम ऑफ चार्ज के लिए अगर वन जूल ऑफ वर्क करते हैं, ठीक है ना, one volt is equal to one joule upon one coulomb, ठीक है ना, समझ में आ रही है आपको बात? One volt is equal to one joule upon one coulomb. That we called voltage, that we called potential difference. Very good. Now we are moving toward the another topic, and the topic is free electrons. यहाँ पे हम बात करेंगे कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स के बारे में, फ्री इलेक्ट्रॉन्स कैसे फ्लो होता है, इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे होते हैं? मेटल्स के, मेटल्स के एटम में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। मेटल्स के एटम में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बिल्कुल सही बात है सर। देखिए तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है इलेवन और सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है टू एट वन। सर बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है सर। अब इस कॉन्फ़िगरेशन, इसके कॉन्फ़िगरेशन को हम यहाँ पे लिखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आएगा न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर आएंगे इलेवन प्रोटॉन और ट्वेल्व न्यूट्रॉन, और इसके आउटर मोस्ट शेल में, इसके आउटर मोस्ट शेल में यहाँ पे आने वाले हैं, यहाँ पे आने वाले हैं कितने आउटर मोस्ट शेल आएंगे, पहला और या दूसरा और या तीसरा, समझ में आ रहा है? तीन यहाँ पे शेल्स रहेंगे, तीन यहाँ पे शेल्स रहेंगे, तो यहाँ पे रहेंगे बेटा टू इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ पे रहेंगे बेटा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो यहाँ पे एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए और आउटर मोस्ट शेल में रहेगा एक इलेक्ट्रॉन, आउटर मोस्ट शेल में रहेगा एक इलेक्ट्रॉन, आउटर मोस्ट शेल में रहेगा एक इलेक्ट्रॉन। बात समझ में आ रही है? अरे बात समझ में आ रही है क्या? ठीक है ना। अब देखो, अब होता क्या है कि न्यूक्लियस का जो कंट्रोल है बाहर के इलेक्ट्रॉन के ऊपर बहुत ही कम है, न्यूक्लियस का जो कंट्रोल है बाहर के इलेक्ट्रॉन के ऊपर बहुत कम है, क्योंकि भैया देखो ना बीच में कितने सारे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन्स आ गए, इतने सारे इलेक्ट्रॉन की क्लाउड की वजह से न्यूक्लियस का जो कंट्रोल है, अरे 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 इतने सारे इलेक्ट्रॉन की क्लाउड की वजह से न्यूक्लियस का जो कंट्रोल है बाहर के इलेक्ट्रॉन के ऊपर वो कम हो जाता है, कम हो जाता है, कम हो जाता है। इसलिए अगर न्यूक्लियस का कंट्रोल बाहर के इलेक्ट्रॉन की तरफ नहीं है तो होता क्या है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है बहुत इजीली इसके न्यू-, इसके एटम के आउटर मोस्ट शेल से निकल जाएगा और ये बन जाएगा सोडियम का कटायन Na positive, और इसके ऊपर रहेगा एक पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इसके आउटर मोस्ट शेल में 11 प्रोटॉन्स है, 11 पॉजिटिव चार्ज है और बाहर 11 इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब 11 निगेटिव चार्ज है। तो क्या हुआ, यहां से एक इलेक्ट्रॉन चला गया, मतलब यहाँ पे 10 इलेक्ट्रॉन ही बच गए, मतलब पॉजिटिव चार्ज का नंबर जो है वो 1 से लीड कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज का नंबर 1 से लीड कर रहा है, इसलिए इस सोडियम के ऊपर, इस सोडियम के ऊपर यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्लियर है बात? बात समझ में आ रही है कि आपको थर्ड अंपायर की तरफ जाना पड़ेगा। समझ में आ रही है सर? अब देखो, और मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। अगर मैं यहाँ पे आयरन को ले लूँ, आयरन का एटॉमिक नंबर होता है 26, आयरन का एटॉमिक नंबर होता है 26। अगर मैं यहाँ पे 26 लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पे 26 लेता हूँ तो होती क्या है बात देखो जरा। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P six, ठीक है ना, one S two, two S two, two P six, उसके बाद में three S two, three P six, then four S two. देखो कितने हो गए, यहाँ पे हो गए 10, यहाँ पे हो गए 10, अब कितने बचे, 6 बच गए सर। तो हम यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखते हैं सर, यहाँ पे लिखते हैं हम थ्री डी सिक्स, यहाँ पे लिखते हैं हम थ्री डी सिक्स। देखो हाँ, अब देखो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D six. अब देखो इसको मैं ऐसा लिखता हूँ, कैसा लिखता हूँ सर, वन एस टू, उसके बाद में यहाँ पे आएगा टू एस टू, यहाँ पे आएगा टू पी सिक्स, यहाँ पे आएगा टू पी सिक्स, तो one S two, two S two, two P six, उसके बाद में यहाँ पे आएगा three S two, three P six, और इस थ्री डी को मैं अगर यहाँ पे लिखता हूँ तो ये सिक्स आएगा और फाइनली बचेगा फोर एस टू।
फोर एस टू, यहाँ पे इतने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे, मतलब देखो ये आपका के शेल, ये आपका एल शेल, ये आपका एम शेल और ये, ये है आपका एन शेल, के एल एम एन, के एल एम एन। तो अगर मैं यहाँ पे डायग्राम निकालूं तो ये रहेगा आपके आयरन का न्यूक्लियस, इसके न्यूक्लियस के अंदर रहेंगे सिक्स प्रोटॉन, ट्वेंटी सिक्स प्रोटॉन। कितने प्रोटॉन? ट्वेंटी सिक्स प्रोटॉन। अब देखो ये पहला शेल आएगा न्यूक्लियस के बाद में, इसमें रहेंगे दो इलेक्ट्रॉन्स, वन एस टू वन में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। इसके बाद देखो आगे यहाँ पे दूसरा शेल आएगा, इस दूसरे शेल में, इस दूसरे शेल में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे? One two three four five six seven eight. तो सेकंड में एट इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब यहाँ पे दो, यहाँ पे एट। और उसके बाद क्या सर, उसके बाद क्या आएगा सर? उसके बाद देखो यहाँ पे तीसरा वाला शेल है और तीसरे वाले शेल में क्या आएगा? तीसरे वाले शेल में आएगा देखो कितने, छह और दो आठ, आठ और छह कितने सर? चौदह। एकदम सही बात है सर, सहा सहा बारा आणि दोन चौदा, म्हणजे एक दोन तीन चार पाच सहा सात आठ नऊ दहा अकरा बारा तेरा चौदा। ओ माय गॉड, यहाँ पे फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स आ गए सर, मतलब टू और एट और फोर्टीन। इसके बाद में क्या होगा? इसके बाद में यहाँ पे चौथा शेल आएगा, इसके बाद में यहाँ पे चौथा शेल आएगा, समझ में आ रही है बात? इसके बाद में यहाँ पे चौथा शेल आएगा, लेकिन भैया चौथे शेल में तो दो ही इलेक्ट्रॉन्स है सर, अब क्या होगा? अबे अब कुछ नहीं होगा। अब देखो बात को समझो, जो मेटल की हम बात कर रहे थे तो मेटल का न्यूक्लियस यहाँ पे टू, यहाँ पे एट, यहाँ पे फोर्टीन, यहाँ पे टू अगेन। तो बात यह है कि इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स बीच में आने की वजह से आउटरमोस्ट शेल में दो, जो आउटरमोस्ट शेल में जो दो इलेक्ट्रॉन्स है उसके ऊपर का न्यूक्लियस का जो कंट्रोल है वो कम हो जाता है। आ रही है बात समझ में? यहाँ पे न्यूक्लियस है, पहला शेल, दूसरा शेल, तीसरा शेल, चौथा शेल, तो चौथे वाले शेल में जो दो इलेक्ट्रॉन्स है उनके ऊपर न्यूक्लियस का कंट्रोल कम हो जाता है। क्यों कम होता है? क्योंकि भैया बीच में इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स आ चुके हैं, इलेक्ट्रॉन का क्लाउड बीच में इतना ज्यादा है कि इलेक्ट्रॉन का क्लाउड न्यूक्लियस के फोर्स को, न्यूक्लियस के अट्रैक्टिव फोर्स को बाहर के शेल की तरफ जाने ही नहीं देता। इसलिए न्यूक्लियस का कंट्रोल इन दो इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर जो होता है वो कम हो जाता है, कम हो जाता है।
इसलिए मेटल का एटम इलेक्ट्रॉन को इजीली लूज कर देता है। समझ में आ रही है बात आपको? मुझे लगता है पूरा समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। अब देखो मैं और एक डायग्राम आपके लिए यहाँ पे बनाता हूं, आपके लिए प्रस्तुत है फिर से एक बार एक नई डायग्राम आपके स्क्रीन के ऊपर। तो देखिए ये हमारे पास में कंडक्टर था, था नहीं है, और इसको हम अभी जूम करेंगे, इस कंडक्टर को अभी हम जूम करने वाले हैं। अगर हम इसको जूम करेंगे तो क्या होगा जरा देखो, क्या होगा जरा देखो। अगर मैं इसको जूम करता हूं तो जूम करता हूं तो मुझे इस कंडक्टर के अंदर, इस कंडक्टर के अंदर का पार्ट मुझे इस प्रकार से दिखेगा जूम होने के बाद, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप के नीचे हम इसमें, हमने इसको क्या कर दिया, जूम कर दिया है, ठीक है ना। इसको हमने जूम कर दिया है इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप के नीचे। अब होगा क्या, क्या होगा सर? देखिए यहां पे आपको मिलेंगे मेटल के एटम्स। अगर ये आयरन से बना हुआ या फिर कॉपर से बना हुआ कोई अगर मेटल का टुकड़ा है तो इसके अंदर इसके एटम्स तो होंगे। हाँ सर बिल्कुल होंगे, बिल्कुल सही बात है सर, बिल्कुल होने वाले, बिल्कुल होने वाले। जस्ट वन मिनट, बिल्कुल होने वाले हैं, एकदम सही बात है बेटा। तो यहाँ पे इस मेटल को जूम करने के बाद में, इस मेटल के वायर को जूम करने के बाद में यहाँ पे आपको बहुत सारे एटम दिख रहे हैं, बिल्कुल दिख रहे हैं सर, बिल्कुल दिख रहे हैं सर। आप देखो होगा क्या, मैंने क्या बोला कि जो एटम होता है अपने आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन को इजीली लूज करता है, बिल्कुल इजीली लूज करता है। जब वो अपने इलेक्ट्रॉन को इजीली लूज करता है तो वो बन जाता है positive charge cation, positively charge cation बन जाता है। और इसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो यहाँ पे ऐसे घूमते रहते हैं, यहाँ पे ऐसे घूमते रहते हैं, ठीक है ना। तो मेटल के वायर में जो एटम्स ने इलेक्ट्रॉन को लूज किया है और जो इलेक्ट्रॉन्स एटम के आउटरमोस्ट शेल में निकल चुके हैं, आउटर एटम के आउटरमोस्ट शेल से निकल चुके हैं, उस इलेक्ट्रॉन्स को बोला जाएगा, उसी का नाम होगा फ्री इलेक्ट्रॉन्स, उसी का नाम होगा फ्री इलेक्ट्रॉन्स। आ रही है बात समझ में? उसी को बोला जाएगा फ्री इलेक्ट्रॉन। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, उसी को बोला जाएगा फ्री इलेक्ट्रॉन्स। आ रही है बात समझ में? अब देखो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ना, हाँ तो सर है तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये किसी भी कहीं भी डायरेक्शन में फ्लो होते हैं, इनको कोई डिसिप्लिन नहीं होता कि इनको कहाँ पे फ्लो होना है, कहीं इधर जाना है क्या इधर जाना है, क्या इधर जाना है क्या इधर जाना है, क्या इधर जाना है कि इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है, इधर, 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 हाँ, इनको ये पता ही नहीं कि इनको किधर जाना है।
आ रही है बात समझ में? तो इनको कोई डिसिप्लिन नहीं रहता, ये फ्री तो होते हैं लेकिन अपने ही मर्जी से इधर उधर घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। घूमते रहते हैं। चलो, तो ये होते हैं बेटा free electrons in the metal wire, ये होते हैं free electrons in metal wire, एकदम सही बात है। अब देखो आगे, अब आपको बोला गया है एक साइंटिस्ट के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दिया गया है, इनका नाम है, क्या नाम है, the Italian scientist Alessandro, Alessandro Volta constructed the first electric cell. The unit of potential difference is named volt in this, in his honor. तो जो वोल्ट है, potential difference को हम वोल्टेज में मेजर करते हैं, और वोल्टेज का जो एक, वोल्टेज का जो एक शॉर्ट फॉर्म है उसको बोला जाता है वोल्ट, और ये जो वोल्ट है वो एलेजेंड्रो वोल्टा के नाम से आया है, क्योंकि यही वो साइंटिस्ट है जिन्होंने सबसे पहले एक इलेक्ट्रिक सेल को तैयार किया था, और उसी सेल को बोला जाता है वोल्टास, उसी सेल को बोला जाता है वोल्टास सिंपल इलेक्ट्रिक सेल, उस सेल को बोला जाता है वोल्टास सिंपल इलेक्ट्रिक सेल बोला जाता है। एकदम सही बात है सर, एकदम सही बात है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अब क्या बोला गया है, current flowing through a wire. तो मैंने आपको अभी अभी बताया कि अगर आप किसी मेटल के वायर को जूम करते हो तो आपको पता चला, आपको ये पता चलेगा कि उसके अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, और ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो किसी भी डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं, कोई इधर जा रहा है, कोई उधर जा रहा है, कोई ऊपर जा रहा है, कोई नीचे जा रहा है, लेकिन इनके फ्लो को कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं है। समझ में आ रही है आपको बात? लेकिन अगर आप इस मेटल के वायर को जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स बिल्कुल भी डिसिप्लिन नहीं है, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं फ्लो रहे, हो रहे हैं, तो आप ऐसा कर सकते हो कि आप इसको कनेक्ट करो बैटरी के साथ में, और अगर आप इसको बैटरी के साथ में कनेक्ट करते हो तो बैटरी में एक पॉजिटिव टर्मिनल होगा और एक निगेटिव टर्मिनल होगा, और जो इलेक्ट्रॉन्स है वो निगेटिव टर्मिनल की तरफ से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जाएँगे, और इलेक्ट्रॉन्स अगर निगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल, टर्मिनल की तरफ जा रहे हैं तो जो current होगा, वो जो current होगा उसको माना जाएगा कि वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निकल के, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निकल के बैटरी के निगेटिव टर्मिनल की तरफ आ रहा है।
आ रहा है, बिल्कुल ठीक है ना। इनको बिल्कुल डिसिप्लिन नहीं था, तो हमने क्या किया, random motion of electrons in the wire. फिर हमने क्या किया, एक बैटरी को लगाया, एक सेल को लगाया। जैसे ही हमने सेल को लगाया तो ये है इधर सेल का निगेटिव टर्मिनल और ये है सेल का इधर पॉजिटिव टर्मिनल, और इलेक्ट्रॉन जो है वो निगेटिव टर्मिनल से निकल करके पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ आ रहे हैं, ठीक है ना। और जब इलेक्ट्रॉन्स निगेटिव टर्मिनल से निकल करके पॉजिटिव, पॉजिटिव टर्मिनल तक आते हैं तो जो current है अपना, वो current अपना पॉजिटिव टर्मिनल से निकल करके निगेटिव टर्मिनल तक जाता है। समझ में आ रही है आपको बात? यही बात को लेकर के मोटू परेशान था कि भैया इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं निगेटिव टर्मिनल से लेकर के पॉजिटिव टर्मिनल तक, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जो पॉजिटिव टर्मिनल है बैटरी का, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से पॉजिटिव चार्ज निकलता है और वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल तक जाता है और यही पॉजिटिव चार्ज आपका current बनाता है। इसलिए मोटू परेशान था, लेकिन उसको भी मानना पड़ेगा और हमको मानना पड़ेगा कि जो current की डायरेक्शन होती है वो current की डायरेक्शन पॉजिटिव से लेकर के नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जा रही है। आ रहा है समझ में? तो इलेक्ट्रॉन्स तो फ्लो हो रहे हैं, तो भैया electric current क्या होता है? तो electric current देखो, तो ये है आपका कंडक्टर, ये है आपका कंडक्टर, ठीक है ना। ये बहुत लॉन्ग था, इसलिए हमने क्या किया, इस कंडक्टर को यहां से कट किया। जब हमने कंडक्टर को यहां पे कट किया तो यहां पे हमको एक ऐसा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दिख रहा है। इसको क्या बोला जाता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। अगर कोई वायर आपके पास में है, आप उसको खचाक कट करते हो तो कट करने के बाद में आपको ऐसा एरिया दिखता है, इसी एरिया को बोला जाएगा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इसी को बोला जाएगा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। और ये जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ना, तो ये जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, ये जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, इसके अंदर से कितने इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, ठीक है ना, पर सेकेंड, पर सेकेंड, पर यूनिट टाइम, इसके अंदर से कितने चार्जेस फ्लो हो रहे हैं, उसी को बोला जाएगा electric current, ठीक है ना, ठीक है ना। नंबर ऑफ चार्जेस, current क्या होता है, current क्या होता है, current is equal to, current क्या होता है, current is equal to होता है, current is equal to charges upon time, charges upon time. समझ में आ रही है बात आपको? current होता है चार्जेस अपॉन टाइम। तो current का सिंबल है आई और चार्ज का सिंबल है क्यू, ठीक है ना। क्यू, अरे क्यू मतलब होता है भाई, बार बार क्यों पूछते हो क्यू, तो I is equal to charge upon time, ठीक है ना। तो ये है आपकी current का फॉर्मूला और ये है symbolic representation I is equal to Q upon T। और डेफिनेशन मैं आपको अभी लिख के देता हूं। डेफिनेशन ये है, current की डेफिनेशन ये है भैया, क्या है भैया current की डेफिनेशन ये है कि द नंबर ऑफ चार्जेस, ठीक है ना, the number of charges, the number of charges.
ठीक है ना, द नंबर ऑफ चार्जेस या फिर द फ्लो ऑफ चार्ज, ठीक है ना, वो भी चल सकता था वैसे, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है ना। चलिए वही लिखते हैं, the number of charges, number of charges, number of charges flowing through, flowing through, flowing through the, flowing through the cross section, flowing through the cross section, flowing through the cross section of wire, of the wire, ठीक है ना, the number of charges flowing through the cross section of the wire in unit time, in unit time, in unit time, in unit time is called current. कि नंबर ऑफ चार्जेस कितने फ्लो हो रहे हैं flowing through the cross section, ये जो क्रॉस सेक्शन है उसके अंदर से कितने चार्जेस फ्लो हो रहे हैं एक सेकंड में, एक यूनिट टाइम में कितने चार्जेस, कितने चार्जेस फ्लो हो रहे हैं, उसी को बोला जाएगा current, उसी को बोला जाएगा electric current. बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है ना। सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन मैंने आपको लिख के दिया, और एक चीज आपको लिख के देनी है यहाँ पे, क्या लिख के देनी है कि मैंने बोला भैया कि current is equal to, current is equal to क्या होगा, charges upon time, charges upon time होगा ना सर? हाँ बिल्कुल होगा भैया। तो इसको सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन देखो, current, अगर current 1 एम्पियर है, current का यूनिट होता है एम्पियर, और 1 एम्पियर क्या होता है, 1 ampere is equal to 1 coulomb of charge upon 1 second. अगर, अगर किसी कंडक्टर में से एक सेकंड में, अगर किसी कंडक्टर के एक क्रॉस सेक्शन में से एक सेकंड में अगर 1 कूलम इतना चार्ज फ्लो होता है, तो आप बोलेंगे कि भैया उसके अंदर जो current है ना वो कितना है, 1 एम्पियर current है उसके अंदर, ऐसा आप बोलेंगे। समझ में आ रही है बात? इसी के साथ, इस टॉपिक के साथ इसको समाप्त करते हैं। मुझे लगता है आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ चुकी हैं। तो आपको होमवर्क है, होमवर्क आपको ये है कि वॉच द वीडियो अगेन, यही आपको होमवर्क है, वॉच द वीडियो अगेन, ये आपको काम करना है, प्रॉपर तरीके से देखना है फिर से एक बार। Make your own notes, make your own notes, make your own notes, अपने खुद के नोट्स बनाइए and then solve the DPP problems. Yes, and solve the DPP problems, solve the DPP problems, solve the DPP problems, Solve the DPP problems. बात समझ में आ रही है बेटा? तो ये आपका होमवर्क है और इसी के साथ हम आपको देते हैं धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आपने पूरा वीडियो देखा और पूरा वीडियो देख करके आपने उसको समझने की कोशिश करी, ठीक है ना। जो भी सारा, ठीक है ना, बहुत डिफिकल्ट चीज़ें इसके अंदर थी, हमने इसको बहुत सिंपल तरीके से आपकी तरफ पहुंचाने की हमने कोशिश की है। इसके बाद इसके और दो तीन पार्ट आएंगे, उसको पूरा देखिए, पूरा समझिए, तो क्योंकि आपको इलेवन ट्वेल्व में कोई दिक्कत ना आ जाए, ठीक है ना। तो मैं भूषण उचरकर यहीं पे इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you so much.